इस वीडियो में है क्लास टेंथ के सब्जेक्ट मैथ्स का चैप्टर नंबर नाइन, जिसका नाम है applications of trigonometry. Applications of trigonometry का ये पार्ट टू है, जिसमें करेंगे एक्सरसाइज 9.1। एक्सरसाइज 9.1 में टोटल 16 क्वेश्चन है, सभी के सभी क्वेश्चंस को इसी वीडियो में एक एक करके सोल्व करेंगे। इसके अलावा चैप्टर नंबर नाइन के जो भी ये अदर पार्ट्स हैं सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी पार्ट्स को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना। नेक्स्ट पेज से शुरू कर देते हैं एक्सरसाइज 9.1।
एक्सरसाइज को शुरू करने से पहले एप्लीकेशंस ऑफ Trigonometry का इंट्रोडक्शन पार्ट जरूर देख लेना। इस इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में हमने सभी कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन किया है जिनकी हेल्प से हम एक्सरसाइज 9.1 के क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे। सो कोई भी डाउट नहीं रहेगा अगर आप इस वीडियो को देखने के बाद एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को सोल्व करोगे। इस इंट्रोडक्शन वाली वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर वन से शुरू कर लेते हैं एक्सरसाइज 9.1।
एक्सरसाइज 9.1 का सबसे पहला क्वेश्चन, इसमें है a circus artist is climbing a 20 metre long rope which is tightly stretched and tied from the top of a vertical pole to the ground. Find the height of the pole if the angle made by the rope with the ground level is 30 degree. एक सर्कस आर्टिस्ट हैं जिनको 20 मीटर लंबी रस्सी को क्लाइंब करना है और इस रस्सी को टाइटली स्ट्रेच करके ग्राउंड से एक वर्टिकल पोल के टॉप पर बांधा गया है। हमें पता लगाना है रस्सी को जिस पोल से बांधा गया है उस पोल की हाइट क्या होगी अगर ग्राउंड और रोप के बीच में बनने वाला एंगल 30 डिग्री हो। सो सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी क्वेश्चन नंबर वन में प्रॉब्लम दी गई है इसके लिए एक फिगर बना लेंगे तो इजी हो जाएगा हमारे लिए करना। सो, सबसे पहले फिगर में यहाँ पर हम एक बना लेते हैं ट्राइएंगल। ट्राइएंगल में हमारा ए बी बन जाएगा पोल, उसके बाद ये हो जाएगी हमारी रोप यानी कि रस्सी, इस पॉइंट को नाम देते देते हैं सी। ए सी हमारी रस्सी हो गई। रस्सी ग्राउंड के साथ में कितने डिग्री का एंगल बनाती है, थर्टी डिग्री का, ये हमें गिवन है। और रस्सी की लंबाई कितनी है, ट्वेंटी मीटर, यानी कि ए से सी तक ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी मीटर। अब हमें पता लगाना है कि इस ए बी यानी कि पोल की हाइट कितनी है। सबसे पहले जो भी हमने यहाँ पर फिगर बनाया है उसी के बारे में लिख देंगे। A B is pole and A C is rope. A B हमारा पोल है और ए सी हमारी रोप है। सो इस पोल की हाइट पता लगाने के लिए यूज करेंगे गाइज ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज का। कौन सी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो हमें लेनी है, देख सकते हो यहाँ पर पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, इस वाले मंत्र में से एक फ्रैक्शन निकाल लेना है। हमें परपेंडिकुलर निकालना है और हाइपोटेनियस दिया गया है, यानी कि ऐसा फ्रैक्शन लेंगे जिसमें परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस ये दोनों आते हैं। आप देख लो यहाँ पर परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस फर्स्ट वाले फ्रैक्शन में आते हैं और ये होता है साइन थीटा के लिए। सो यहाँ पर साइन थीटा का यूज करेंगे, लिख लेता हूं यहाँ पर साइन थीटा इक्वल्स टू में आ जाएगा यहाँ पर पी अपॉन में एच, परपेंडिकुलर है ए बी और हाइपोटेनियस है ए सी। सो यहाँ पर आ जाएगा हमारा परपेंडिकुलर ए बी और इसके डिनोमिनेटर में आ जाएगा हमारा हाइपोटेनियस ए सी। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे, साइन हमारा एज it is आ जाएगा, थीटा की जगह पर आप देख सकते हो ये एंगल हमें 30 डिग्री दिया है, सो थीटा की जगह पर आ जाएगा 30 डिग्री इक्वल्स टू में ए बी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, तो ए बी यहाँ पर एज it is रहेगा। इसके बाद डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो ए सी, इसकी वैल्यू यहाँ पर हमारी है 20 मीटर, सो डिनोमिनेटर में ए सी की जगह पर आ गया 20। Trigonometry Table में देखोगे तो साइन 30 की वैल्यू हमें गिवन होती है one by two, so sine 30 की जगह आ जाएगा one by two equals to में ए बी और अपॉन में 20 एज it is यहाँ पर आ जाएगा। अब सिंपल सी बात है, ए बी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है तो 20 को इस साइड में शिफ्ट करना पड़ेगा, यहाँ पर डिवाइड में है, इस तरफ आके हो जाएगा मल्टीप्लाई में, 20 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये रहेगा 20, डिनोमिनेटर में 2 as it is equals to में आ जाएगा ए बी। 2 से 20 को कैंसिल किया जा सकता है, 2 से 20 को कैंसिल करेंगे 10 टाइम्स पर, यानी कि ए बी की वैल्यू हमें मिल जाती है 10 इक्वल्स टू में यहाँ पर लिख देते हैं। जो भी हमारा ये पोल है इसकी हाइट हमें मिल जाती है 10 मीटर, यही हमें फाइंड करनी थी, लास्ट में यहाँ पर लिख देंगे। Hence the height of the pole is 10 metre. Pole की हाइट हमें फाइंड करनी थी जो आ जाती है हमारी 10 मीटर, यानी कि क्वेश्चन नंबर 1 हो जाता है इसी आंसर के साथ कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 2 के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर 2, इसमें है a tree breaks due to storm and the broken part bends so that the top of the tree touches the ground making an angle of 30 degree with it. The distance between the foot of the tree to the point where the top touches the ground is 8 metre. Find the height of the tree. Question number 2 में एक ट्री ब्रेक हो जाता है, टूट जाता है स्ट्रोम यानी कि आंधी की वजह से। जो ब्रोकन पार्ट है ट्री का वो बेंड हो जाता है, मुड़ जाता है और ग्राउंड को टच करता है 30 डिग्री एंगल के साथ। इसके अलावा जो फुट ऑफ द ट्री है और जहां पर ट्री ग्राउंड को टच करता है उसके बीच का डिस्टेंस हमें 8 मीटर दिया गया है। हमें पता लगाना है ट्री की हाइट कितनी थी, पेड़ कितना ऊंचा था। सो सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी प्रॉब्लम दी गई है इसके लिए एक फिगर बना लेंगे, इजी हो जाएगा हमारे लिए समझना। सो मान लेते हैं ये हमारा एक ट्री है ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक, ये हमारा ए बी पेड़ हो गया। मान लेते हैं ये इस पॉइंट यानी कि सी से टूट जाता है और बेंड हो जाता है जो ग्राउंड को यहाँ पर डी पॉइंट पर टच करता है, और हमें ये दिया गया है कि ग्राउंड के साथ ये टच होने पर 30 डिग्री का एंगल बनाता है, यानी कि ये एंगल यहाँ पर हो जाएगा 30 डिग्री का। इसके बाद फुट ऑफ ट्री और ट्री का जो अपर पार्ट ग्राउंड को टच करता है इसके बीच का डिस्टेंस हमें यहाँ पर दिया गया है 8 मीटर, यानी कि बी से डी हो जाएगा हमारा ये 8 मीटर। अब जो भी हमारा ये ट्री था इसकी हाइट हमें पता करनी है। तो सिंपल सी बात, सबसे पहले क्या समझना होगा, जो ए सी यहां पर था ये टूट गया, ऊपर वाला पार्ट है ये पेड़ का, ये टूट गया और ये बेंड हो गया, यानी कि ए से सी और सी से डी ये एक दूसरे के इक्वल होंगे, क्योंकि यही वाला ट्री का पार्ट यहाँ पर बेंड हुआ है, ग्राउंड को डी पॉइंट पर टच किया है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो भी हमने ये फिगर बनाया है इसके लिए लिख देंगे A B is the tree which breaks at C and touches ground at D. A B हमारा पेड़ है, सी पॉइंट से ये टूटता है, बेंड हो जाता है और ग्राउंड को टच करता है डी पॉइंट पर। अब हमें पेड़ की हाइट फाइंड करनी है। पेड़ की हाइट क्या होगी, बी सी पता होना चाहिए और सी डी पता होना चाहिए, तब हमें पता चलेगा कि पेड़ की हाइट क्या है। तो सबसे पहले बी सी फाइंड कर लेते हैं। हमें बेस दिया गया है 8 मीटर। बी सी फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, बेस और परपेंडिकुलर किसमें आता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस जो होता है टेन थीटा के इक्वल। सो यहां पर मैं लिखूंगा टेन थीटा की जगह पर वैल्यू पुट कर देंगे 30 डिग्री। टेन थीटा की जगह पर आ गया 30 डिग्री इक्वल्स टू में क्या होगा गाइज, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, परपेंडिकुलर बी सी और बेस बी डी, यहां पर आ जाएगा हमारा बी सी अपॉन में बी डी। अब नेक्स्ट स्टेप में इनकी वैल्यूज पुट कर देंगे। टेन थीटा की वैल्यू आपको पता होगी वन अपॉन में रूट थ्री होता है, इक्वल्स टू में बी सी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, तो बी सी हमारा एज it is आ जाएगा। इसके बाद डिनोमिनेटर में यहाँ पर है बी डी, बी डी की वैल्यू यहाँ पर 8 मीटर है, सो बी डी की जगह पर आ जाएगा 8। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो सिर्फ बी सी बचता है, इसके अलावा सभी वैल्यूज हमारी पुट हो गई हैं, तो बी सी की वैल्यू यहाँ से फाइंड की जा सकती है। बी सी की वैल्यू फाइंड करने के लिए 8 को इस तरफ भेजना होगा। 8 यहाँ पर डिवाइड में है, इस तरफ भेजेंगे तो 1 में मल्टीप्लाई हो जाएगा। 8 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 8, डिनोमिनेटर में रूट थ्री एज it is और इक्वल्स टू में आ जाएगा बी सी। जो बी सी है ये हमने फाइंड कर लिया है 8 रूट थ्री। इसके बाद हम यहाँ पर सी से डी भी फाइंड करना होगा। हमें बेस दिया गया है, सी से डी फाइंड करना है, यानी कि हाइपोटेनियस फाइंड करनी है। बेस और हाइपोटेनियस, बेस अपॉन में हाइपोटेनियस, ये किसके इक्वल होता है, कोस थीटा के इक्वल। यानी यहाँ पर मैं लिखूंगा कोस थीटा की जगह पर मैं लिख दूंगा 30 डिग्री, जो एंगल हमें दिया गया है कोस 30 डिग्री इक्वल्स टू में क्या होगा, बेस अपॉन में हाइपोटेनियस। बेस यहाँ पर 8 मीटर हमें दिया गया है, या फिर लिख देते हैं बेस हमारा बी डी और हाइपोटेनियस अपॉन में आ जाएगा सी डी। सो यहाँ आ जाएगा बी डी अपॉन में सी डी। जो भी हमारी वैल्यूज होंगी उनको पुट करते हैं। कोस 30 की वैल्यू होती है गाइज रूट थ्री अपॉन में टू, इक्वल्स का साइन लगाएंगे। यहाँ पर है बी डी, बी डी की वैल्यू यहाँ पर 8 गिवन है, सो बी डी की जगह पर आ जाएगा 8। इसके बाद डिनोमिनेटर में सी डी हमारा एज it is होगा। सभी वैल्यूज पुट हो गई हैं, यानी कि सी डी की वैल्यू यहाँ से फाइंड की जा सकती है। सी डी की वैल्यू को फाइंड करने के लिए जो भी हमारे ये फ्रैक्शन है इनको क्रॉस में मल्टीप्लाई कर देंगे। सी डी को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा root three C D, equals का साइन लगाएंगे। यहाँ पर क्रॉस में 2 और 8 को मल्टीप्लाई किया जाएगा तो ये हो जाएगा हमारा 16। सी डी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है तो सी डी इक्वल्स टू में क्या होगा, इस साइड में हमारा 16 आ जाएगा और सी डी के साथ यहाँ पर रूट थ्री मल्टीप्लाई में है, दूसरी साइड शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में रूट थ्री। सी डी की वैल्यू यहाँ पर हमने फाइंड कर ली है सिक्सटीन अपॉन में रूट थ्री। सी डी हमने फाइंड कर लिया, बी सी हमने फाइंड कर लिया। अब जो ट्री है उसकी हाइट क्या होगी? अगर हम बी सी और सी डी को ऐड कर दें तभी तो हमें पेड़ की हाइट मिलेगी। सी डी और ए सी ये एक दूसरे के इक्वल हैं क्योंकि ट्री का ये पार्ट है जो यहाँ पर बेंड हुआ है टूटने के बाद। सो यहाँ पर मैं लिखता हूं height of tree equals to, tree की हाइट किसके इक्वल होगी जब हम बी सी प्लस में सी डी कर देंगे, बी सी और सी डी को ऐड कर देंगे। जो भी हमारी बी सी और सी डी है इनकी वैल्यू यहां पर पुट कर लेते हैं, यहां पर सोल्व कर लेते हैं, इसे इजी हो जाएगा हमारा। सो यहां पर सबसे पहले बी सी की वैल्यू आप देख सकते हो एट अपॉन में रूट थ्री हमने फाइंड किया है, तो यहां पर आ गया एट अपॉन में रूट थ्री, प्लस का साइन लगाएंगे, इसमें हमें ऐड करना है सी डी की वैल्यू जो यहां पर हमने फाइंड की है सिक्सटीन अपॉन में रूट थ्री। जो भी हमारे ये दो फ्रैक्शन हैं इन दोनों को ऐड करेंगे। डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो दोनों जगह पर रूट थ्री है, एलसीएम लेने पर डिनोमिनेटर में रूट थ्री ही रहेगा। ऊपर वाली वैल्यूज में कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा क्योंकि नीचे सेम वैल्यू है। सो यहाँ पर एट प्लस में सिक्सटीन है तो ये एज it is यहाँ पर आ जाएगा। अब इससे नेक्स्ट स्टेप में गाइज एट प्लस सिक्सटीन ये हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फोर और डिनोमिनेटर में रूट थ्री आ जाएगा एज it is. आपको बताया गया है कई बार कि जो भी हमारा फाइनल आंसर होगा उस आंसर के डिनोमिनेटर में कोई भी वैल्यू रूट के अंदर नहीं होनी चाहिए। सो इस वैल्यू को रूट से बाहर निकालने के लिए रैशनलाइज करना होगा और रैशनलाइज करने के लिए मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे। जो भी डिनोमिनेटर में रूट के अंदर वैल्यू है इसको ऊपर भी मल्टीप्लाई कर देंगे और नीचे भी मल्टीप्लाई कर देंगे। 24 को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा 24 रूट थ्री। इसके बाद डिनोमिनेटर में आप देखो रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि रूट थ्री मल्टीप्लाई में रूट थ्री, रूट के अंदर पेयर बन जाएगा तो एक थ्री बाहर आ जाएगा, यानी कि रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करने पर हमें थ्री मिल जाएगा। अब आप सिंपली यहां पर देख सकते हो थ्री के टेबल में ट्वेंटी फोर आता है, थ्री वन जा थ्री, थ्री एट जा होता है ट्वेंटी फोर, यानी कि जो भी हमारा ये ट्री है जो टूट गया, टूटने से पहले इसकी हाइट कितनी थी, एट रूट थ्री मीटर। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले बीसी की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, उसके बाद सीडी की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, दोनों को ऐड करेंगे तो इस ट्री की हाइट हमें मिल जाती है एट रूट थ्री मीटर। यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें है a contractor plans to install two slides for the children to play in a park. For the children below the age of five years she prefer to have a slide whose top is at a height of one point five meter and is inclined at the angle of thirty degree to the ground, whereas for the older children she want to have a steep slide at a height of three meter and inclined at the angle of sixty degree to the ground. What should be the length of the slide in each case. Question number 3 में एक कॉन्ट्रैक्टर हैं जो प्लान करती हैं दो स्लाइड लगाने का। स्लाइड यानी कि वही झूला जिसपे फिसलते हैं। तो इन्हें पार्क में दो स्लाइड लगाने हैं, एक 5 ईयर्स से कम यानी कि बिलो 5 ईयर्स के लिए और एक एल्डर चिल्ड्रंस के लिए। 5 साल से कम बच्चों के लिए जो स्लाइड लगेगी वो 1.5 मीटर उसका टॉप होगा, उसकी हाइट होगी और इंक्लाइन एंगल होगा ग्राउंड के साथ 30 डिग्री। और एल्डर चिल्ड्रंस यानी कि 5 साल से बड़े बच्चों के लिए जो झूला लगेगा उसकी हाइट होगी 3 मीटर और एंगल बनाएगा वो ग्राउंड के साथ 60 डिग्री। तो हमें बताना है दोनों कंडीशन में जो स्लाइड बनेगी उसकी लंबाई कितनी होगी। 5 साल से कम बच्चों के लिए स्लाइड की लंबाई कितनी होगी और एल्डर चिल्ड्रंस के लिए कितनी लंबाई होगी, ये दोनों हमें पता लगाने हैं। सो सबसे पहले 5 साल से कम बच्चों के लिए सॉल्यूशन में बना लेते हैं यहाँ पर फिगर। 5 साल से कम बच्चों के लिए हमें क्या कहा गया है कि जो भी हाइट होगी स्लाइड की वो 1.5 मीटर होगी। सो इस तरह से एक ट्राइएंगल बना लेंगे, नाम दे देते हैं ट्राइएंगल को ए बी सी। यहाँ पर हमारी ये हाइट होगी ए बी जो हमें यहाँ पर 1.5 मीटर दी गई है, लिख देते हैं 1.5 मीटर इसकी हाइट हो गई। अब हमें पता लगाना है कि इस तरफ, इस तरफ बच्चे फिसलेंगे, इस पे स्लाइड होगी, तो इस स्लाइड की लंबाई कितनी है। सबसे पहले इस प्रॉब्लम के लिए जो भी हमने फिगर बनाया है उसके लिए लिख देता हूं। A B is the top of slide and A C is the slide. जो ये ए बी है ये टॉप होगा स्लाइड का और ए सी यानी कि ये स्लाइड होगी जिसपे बच्चे फिसल के नीचे आएंगे। इसके अलावा 5 साल से कम बच्चों के लिए जो स्लाइड बनेगी वो ग्राउंड के साथ 30 डिग्री का एंगल बनाएगी, यानी कि ये वाला एंगल हो जाएगा 30 डिग्री। अब हमें पता क्या लगाना है, स्लाइड की लंबाई यानी कि ए सी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। आप देख सकते हो परपेंडिकुलर दिया गया है, हाइपोटेनियस हमें फाइंड करनी है। परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस होता है साइन थीटा। सो यहां पर मैं लिख दूंगा साइन थीटा की जगह पर आ जाएगा हमारा एंगल जो है 30 degree, sine 30 degree equals to में परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर ए बी है और हाइपोटेनियस ए सी है, यानी कि यहां पर आ जाएगा ए बी अपॉन में ए सी। अब इनमें वैल्यूज पुट करेंगे। साइन 30 की वैल्यू क्या होती है, 1 अपॉन में 2 इक्वल्स टू में ए बी अपॉन में ए सी। ए बी की वैल्यू यहां पर आप देख सकते हो 1.5 है, सो ए बी की जगह पर 1.5 आ गया और डिनोमिनेटर में ए सी हमारा एज it is आ जाएगा, क्योंकि ए सी की वैल्यू ही हमें फाइंड करनी है। अब इसमें आगे कैलकुलेशन बच जाती है, बिल्कुल सिंपल है। इस तरह से क्रॉस में मल्टीप्लाई कर देंगे, ए सी को 1 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा ए सी ही रहेगा, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे और यहाँ पर 2 को 1.5 से क्रॉस में हमने मल्टीप्लाई कर दिया, 2 को 1.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 3। यानी कि जो भी बच्चों के लिए ये स्लाइड है 5 साल से कम वाले बच्चों के लिए इसकी लंबाई हो जाएगी हमारी 3 मीटर। यही हमें फाइंड करनी थी फर्स्ट वाले केस में। 5 साल से कम वाले बच्चों के लिए जो स्लाइड बनेगी उसकी लंबाई हो जाएगी 3 मीटर। अब 5 साल से बड़े यानी कि एल्डर चिल्ड्रंस के लिए जो स्लाइड बनेगी उसकी लंबाई कितनी होगी, इसको नेक्स्ट पेज पर फाइंड करते हैं।
पीछे वाले पेज पर पाँच साल से कम एज वाले चिल्ड्रंस के लिए स्लाइड की लंबाई हमने फाइंड कर ली थी थ्री मीटर। अब आ जाते हैं एल्डर चिल्ड्रंस यानी कि पाँच साल से बड़े चिल्ड्रंस के लिए स्लाइड की लंबाई क्या होगी, उसके लिए कंडीशन यहाँ पर हमें दी है कि जो एल्डर चिल्ड्रंस होंगे, पाँच साल से बड़े चिल्ड्रंस होंगे, उनके लिए स्लाइड का टॉप होगा थ्री मीटर और एंगल बनेगा ग्राउंड के साथ सिक्सटी डिग्री का। सो यहाँ पर सबसे पहले ये स्लाइड है हमारी, इसे नाम दे देते हैं ए बी सी। इसका टॉप कितना होगा थ्री मीटर, यानी कि ए बी ये हो जाएगा हमारा गाइज थ्री मीटर। इसके बाद जो एंगल है वो सिक्सटी डिग्री बनेगा ग्राउंड के साथ, यानी कि ये वाला एंगल सिक्सटी डिग्री होगा। इस कंडीशन में भी हमें इस स्लाइड की लंबाई पता लगानी है। सो एल्डर चिल्ड्रंस के लिए जो भी हमने ये फिगर बनाया है इसके लिए यहाँ पर लिख देता हूँ A B is the top of slide and A C is slide. जो ए बी है ये स्लाइड का टॉप होगा और ए सी एक्चुअल में स्लाइड होगी। सो हमें ए सी की वैल्यू फाइंड करनी है। बिल्कुल सिंपल वही कॉन्सेप्ट हम यूज करेंगे। यहाँ पर हमारा एंगल चेंज हुआ है, सिर्फ परपेंडिकुलर गिवन है, हाइपोटेनियस हमें फाइंड करना है। परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस क्या होता है, साइन थीटा, यानी कि यहां पर आ जाएगा हमारा साइन, एंगल कितना है थीटा की जगह पर पुट करेंगे 60 degree, sine 60 degree equals to में हो जाएगा परपेंडिकुलर यानी कि ए बी और अपॉन में ए सी यानी कि हाइपोटेनियस। यहां पर आ जाएगा हमारा ए बी अपॉन में ए सी। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। साइन 60 की वैल्यू होती है गाइज रूट थ्री अपॉन में टू इक्वल्स का साइन लगाएंगे। यहां पर आप देख सकते हो ए बी की वैल्यू हमें दी गई है थ्री मीटर, यानी कि ए बी की जगह पर आ जाएगा थ्री और अपॉन में ए सी हमारा एज it is आ जाएगा। हमें इसी ए सी की वैल्यू फाइंड करनी है और ए सी की वैल्यू फाइंड करने के लिए सिंपल है, क्रॉस में मल्टीप्लाई कर दो। ए सी को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा root three A C equals to में, इसके बाद टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा सिक्स। इसको आगे सोल्व कर लेते हैं। यहाँ पर बिल्कुल सिंपल है, एसी हमारा एज it is रहेगा, एसी के साथ रूट थ्री मल्टीप्लाई में है, इसे दूसरी साइड शिफ्ट करेंगे। दूसरी साइड सबसे पहले यहाँ पर सिक्स है, रूट थ्री को दूसरी साइड शिफ्ट करेंगे तो ये चला जाएगा यहाँ पर डिवाइड में। अब आपको बताया गया है, कई बार बताया है, पिछले वाले क्वेश्चन में भी बताया है कि डिनोमिनेटर में कोई भी वैल्यू रूट के अंदर नहीं रहेगी फाइनल आंसर में। तो इस डिनोमिनेटर वाली वैल्यू को रूट से बाहर निकालना पड़ेगा और बाहर निकालने के लिए इसे करेंगे रैशनलाइज। जो भी नीचे हमारी वैल्यू है इसी को ऊपर और नीचे इसी फ्रैक्शन में मल्टीप्लाई कर देंगे। रूट थ्री अपॉन में रूट थ्री यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया जाएगा। अब सिंपल है, यहाँ पर सिक्स को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा सिक्स रूट थ्री और डिनोमिनेटर में रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, रूट के अंदर थ्री का पेयर बन जाएगा तो थ्री वहां से बाहर निकल जाएगा। अब आप देख सकते हो थ्री से सिक्स को कैंसिल किया जा सकता है, थ्री टू जा हो जाएगा सिक्स, फाइनल आंसर हमारा आएगा two root three. Elder childrens यानी कि पांच साल से बड़े बच्चों के लिए जो स्लाइड बनेगी उसकी लंबाई हो जाएगी टू रूट थ्री मीटर, और 5 साल से कम वाले बच्चों के लिए हमने पीछे वाले पेज पर फाइंड कर ली थी 3 मीटर। क्वेश्चन नंबर 3 में हमें दोनों स्लाइड्स की लंबाई पता लगानी थी, जो हमने यहाँ पर फाइंड कर ली है 3 मीटर और 2 रूट 3 मीटर। फाइनल आंसर यहाँ पर लिख देंगे। Hence the slides are 3 metre and 2 root 3 metre. दोनों स्लाइड की लंबाई हमने पता लगा ली है, 3 मीटर हो जाएगी और 2 रूट 3 मीटर। यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर। क्वेश्चन नंबर 4 के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर 4, इसमें है the angle of elevation of the top of a tower from a point on ground which is 30 metre away from the foot of tower is 30 degree, find the height of the tower. Question number 4 में टावर के टॉप से एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है ग्राउंड पर 30 डिग्री एंगल के साथ, और जहां पर भी ये एंगल बनता है वो टावर के फुट से 30 मीटर अवे यानी कि 30 मीटर दूरी पर है। तो हमें पता लगाना है टावर की हाइट क्या होगी। सो सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी प्रॉब्लम दी गई है इसके लिए इस तरह से ट्राइएंगल बना लेंगे, फिगर बना लेंगे, इजीली हमें समझ में आ जाएगा। मान लेंगे ये हमारा ए बी टावर है, टावर के टॉप से ग्राउंड पर एंगल बनता है कितने डिग्री का, 30 डिग्री का, और ये एंगल फुट ऑफ टावर से कितनी दूरी पर बनता है, 30 मीटर दूरी पर। तो ये हो जाएगा हमारा 30 मीटर। जहां पर एंगल बनता है इस पॉइंट को नाम दे देते हैं सी। सॉल्यूशन में हमने जो भी ये फिगर बनाया है इसके लिए यहां पर लिख देते हैं A B is the tower and C is 30 metre away from the foot of tower. A B हमारा ये टावर है और जो सी पॉइंट है ये 30 मीटर दूरी पर है फुट ऑफ टावर से। अब हमें टावर की हाइट यानी कि ए बी फाइंड करना है। सिंपल बेस हमें गिवन है, परपेंडिकुलर फाइंड करना है। सो परपेंडिकुलर अपॉन बेस ये इक्वल होता है टेन थीटा के, यानी कि यहां पर हम लिखेंगे टेन थीटा, थीटा की जगह पर पुट करूंगा मैं जो ये एंगल हमें गिवन है 30 degree, tan 30 degree equals to में क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, परपेंडिकुलर ए बी और बेस बी सी, यानी कि यहां पर आ जाएगा ए बी अपॉन में बी सी। इसके नेक्स्ट स्टेप में वैल्यूज पुट करेंगे। टेन थर्टी की वैल्यू होती है गाइज 1 अपॉन में रूट थ्री इक्वल्स का साइन लगाएंगे। ए बी यहां पर आप देख सकते हो हमें फाइंड करना है, यानी कि ए बी हमारा एज it is आ जाएगा, डिनोमिनेटर में आ जाएगा बी सी, इसकी वैल्यू आप देख सकते हो 30 हमें दी गई है तो यहां पर आ जाएगा 30। अब इसको सोल्व करके यहां से ए बी की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। ए बी की वैल्यू फाइंड करने के लिए 30 यहां पर डिवाइड में है, ए बी के साथ इस तरफ 1 में मल्टीप्लाई कर देंगे। 30 को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 30 और डिनोमिनेटर में हमारा रूट थ्री एज it is रहेगा, इक्वल्स टू में यहां पर ए बी भी लिख देंगे। लेकिन आपको बताया गया है कि कभी भी डिनोमिनेटर में हमारी वैल्यू जो फाइनल आंसर होगा हमारी वैल्यू रूट के अंदर नहीं होनी चाहिए। सो इस वैल्यू को रैशनलाइज करेंगे, यहां पर कर लेते हैं ए बी इक्वल्स टू में मिला है हमें 30 अपॉन में रूट थ्री। रैशनलाइज करने के लिए मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे, जो भी नीचे वैल्यू है इसी को ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। Root three upon root three से थर्टी अपॉन रूट थ्री को मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहां पर आप देख सकते हो 30 को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 30 रूट थ्री और डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट के अंदर पेयर बन जाएगा, यानी कि 3 बाहर निकल जाएगा। 3 से 30 को यहां पर कैंसिल किया जा सकता है, 3 से 30 को कैंसिल करेंगे 10 टाइम्स पर, यानी कि जो ए बी है इसकी वैल्यू हमें मिल जाती है 10 रूट थ्री मीटर, जो हाइट है इस टावर की। यही टावर की हाइट हमें फाइंड करनी थी, तो लास्ट में यहां पर लिख देंगे
Hence the height of tower is 10 root 3 metre. यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 4 के लिए आंसर। क्वेश्चन नंबर 5 के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर।
क्वेश्चन नंबर 5, इसमें है a kite is flying at a height of 60 metre above the ground. The string attached to the kite is temporarily tied to a point on the ground. The inclination of the string with the ground is 60 degree. Find the length of the string assuming that there is no slack in the string. Question number 5 में एक काइट यानी कि पतंग है जो ग्राउंड से 60 मीटर ऊंचाई पर है। काइट का जो स्ट्रिंग है उसको ग्राउंड से अटैच किया गया है। स्ट्रिंग और ग्राउंड के बीच में 60 डिग्री का एंगल बनता है। हमें पता लगाना है कि जो भी काइट का स्ट्रिंग है उसकी लंबाई कितनी होगी। और यहां पर हमें यह भी बोला गया है कि एज्यूम कर लेना है कि काइट के स्ट्रिंग में कोई भी स्लैक नहीं है, वो बिल्कुल स्ट्रेट है। सो सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी प्रॉब्लम दी गई है इसके लिए एक ट्रायंगल बना लेंगे, फिगर बना लेंगे। मान लेंगे ये हमारा काइट है जो ग्राउंड से कितनी ऊपर है, 60 मीटर, यानी कि ये हो जाएगा हमारा 60 मीटर। जो हमारा ये ग्राउंड है इसको नाम दे देते हैं ए बी, और काइट कहां पर है, सी पॉइंट पर। ग्राउंड से ये 60 मीटर की ऊंचाई पर है। इसके अलावा जो हमारा ए सी है ये काइट का स्ट्रिंग है, इस स्ट्रिंग को ए पॉइंट पर ग्राउंड से बांधा गया है। सो यहां पर हमें फाइंड करना है कि इस ए सी यानी कि स्ट्रिंग की लंबाई कितनी होगी। सॉल्यूशन में जो भी फिगर बनाया है इसके बारे में लिख देते हैं। सबसे पहले B C is the height of kite and A is the point where string tied. जो बी सी है ट्राइएंगल में ये काइट की हाइट है और ए पॉइंट पर काइट के स्ट्रिंग को बांधा गया है। इसके अलावा हमें यह भी दिया गया है कि स्ट्रिंग और ग्राउंड के बीच में 60 डिग्री का एंगल बनता है। सो ये स्ट्रिंग है, ये ग्राउंड है, इसके बीच में बनने वाला ये एंगल दिया गया है 60 डिग्री का। अब हमें ए सी यानी कि स्ट्रिंग की लंबाई पता लगानी है। देख सकते हो परपेंडिकुलर दिया है, हमें हाइपोटेनियस फाइंड करना है। परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस ये इक्वल होता है साइन थीटा के, यानी कि यहां पर आ जाएगा हमारा साइन थीटा की जगह पर रखेंगे ये वाला एंगल जो हमें क्वेश्चन में गिवन है 60 डिग्री इक्वल्स टू में साइन थीटा किसके इक्वल होता है, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर हमारा बीसी है और हाइपोटेनियस है एसी, यानी कि यहां पर आ जाएगा हमारा बीसी अपॉन में एसी। अब इनमें वैल्यूज पुट करेंगे। साइन 60 की वैल्यू होती है गाइस रूट थ्री अपॉन में टू इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। बीसी की वैल्यू आप देख सकते हो यहाँ पर 60 मीटर हमें गिवन है, सो बीसी की जगह पर आ जाएगा 60 और एसी हमारा एज it is रहेगा। अब इसको सोल्व करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। एसी को रूट थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा root three A C equals to में यहाँ पर 2 को 60 से मल्टीप्लाई करना होगा। 2 को 60 से मल्टीप्लाई करने पर हमें मिलेगा 120। इससे नेक्स्ट स्टेप में AC की वैल्यू फाइंड करेंगे तो यहाँ पर हमारा AC as it is रहेगा, इक्वल्स टू में 120 भी आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो रूट थ्री ए सी के साथ मल्टीप्लाई में है, दूसरी साइड शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा डिवाइड में। अब कोई भी वैल्यू हमारी डिवाइड में, डिनोमिनेटर में होती है, उसको रूट के अंदर नहीं रखा जाता है, यानी कि इस फ्रैक्शन को रैशनलाइज करेंगे। रैशनलाइज करने का बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, रूट थ्री डिनोमिनेटर में है, इसको ऊपर भी मल्टीप्लाई कर दो और नीचे भी मल्टीप्लाई कर दो। इसी तरह से क्वेश्चन फोर में भी हमने रैशनलाइज किया था, सो बिल्कुल सिंपल है, 120 को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 120 root three as it is, और डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करना है तो रूट के अंदर पेयर बन जाएगा जिसमें से थ्री बाहर आ जाएगा। अब थ्री से 120 को कैंसिल किया जा सकता है कितने पर, 40 टाइम्स पर, यानी कि जो हमारा ए सी है इसकी वैल्यू क्या होगी, 40 रूट थ्री मीटर। ये आ जाएगा हमारा 40 रूट थ्री मीटर। ये होगी इस स्ट्रिंग की लंबाई जिससे काइट को उड़ाया जा रहा है और जिसको ग्राउंड पे टाई किया गया है, बांधा गया है। लास्ट में यहां पर लिख देंगे hence the length of the string is 40 root three metre. यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव के लिए हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव हो जाता है इसी आंसर के साथ कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर सिक्स के लिए मूव करते हैं गाइज नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें है अब 1.5 metre tall boy is standing at some distance of a 30 metre tall building. The angle of the elevation from his eyes to the top of the building increases from 30 degree to 60 degree as he walk towards the building. Find the distance he walk towards the building. Question number six में एक लड़का है जिसकी हाइट 1.5 मीटर गिवन है। लड़का एक बिल्डिंग के सामने खड़ा है जिसकी हाइट 30 मीटर दी गई है। लड़के की आंखों से बिल्डिंग के टॉप पर एंगल बनता है 30 डिग्री। उसके बाद वो लड़का बिल्डिंग की तरफ मूव करता है तो एंगल 60 डिग्री हो जाता है। हमें पता लगाना है कि लड़का बिल्डिंग की तरफ कितना मूव किया। सो सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी क्वेश्चन नंबर सिक्स में प्रॉब्लम दी गई है इसके लिए फिगर बना लेंगे। फिगर सही बना तो आंसर भी हमें सही मिलेगा। फिगर में सबसे पहले मान लेते हैं ए से लेकर बी तक हमारी बिल्डिंग है जिसकी हाइट हमें 30 मीटर दी गई है। इसके बाद यहाँ पर ये हमारा लड़का है जो बिल्डिंग के पास खड़ा है जिसकी हाइट है 1.5, इसको नाम दे देते हैं सी से डी तक इसकी हाइट है। 1.5 मीटर हाइट वाले लड़के की आंखों से एंगल बनता है तो बेस लाइन जो रखेंगे हम वो इसकी आंखों के हॉरिजॉन्टल होगी। इसकी आईज यहां पर है तो ये हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन हो गई। अब एंगल बनता है इसकी आंखों से बिल्डिंग के टॉप पर, यानी कि इस लाइन और इस बेस लाइन के बीच में एंगल बनता है कितने डिग्री का, 30 डिग्री का। सो ये एंगल बना देते हैं यहाँ पर 30 डिग्री। इसके बाद ये लड़का यहाँ से बिल्डिंग की तरफ मूव करता है। सपोज कर लीजिए ये लड़का यहाँ तक मूव करता है जहां पर एरो लगाया गया है, तो जो भी ये बिल्डिंग है इसके टॉप से एंगल 60 डिग्री हो जाता है। तो इस बिल्डिंग के टॉप से इस पॉइंट पर एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब जो इस लाइन का और बेस का एंगल है वो 60 डिग्री हो गया है। हमें ये पता लगाना है कि लड़का अपनी पोजीशन से कितना मूव किया बिल्डिंग की साइड। लड़के की इनिशियल पोजीशन डी पर है और लड़के की जो फाइनल पोजीशन है वो होती है ई पॉइंट पर। हमें पता लगाना है डी से ई तक लड़के ने कितना डिस्टेंस मूव किया, यानी कि डी ई की वैल्यू फाइंड करनी है। फिगर में इस वाले पॉइंट को भी नाम दे देते हैं एफ। फिगर में सबसे पहले हमें पता लगाना होगा कि ए एफ कितना है। ए से लेकर बी तक तो हमारा पूरा 30 मीटर है। ए से एफ तक पता लगाने के लिए यहां पर मैं लिखता हूं ए एफ इक्वल्स का साइन लगा लेते हैं। आप देख सकते हो ए से लेकर बी तक टोटल 30 मीटर है। ए से एफ का पता लगाने के लिए क्या करेंगे, ए बी में से एफ बी को माइनस कर दिया जाएगा। ए बी हमारा टोटल 30 है, तो यहां पर मैं लिखता हूं 30 माइनस करेंगे इसमें से एफ बी को। एफ बी कितना होगा, जितना लड़के की हाइट है उतना ही ये एफ बी होगा, यानी कि इसमें से माइनस करेंगे 1.5। 30 में से 1.5 को माइनस करेंगे तो हमारे पास मिलेगा 28.5 मीटर। लड़के की हाइट से जो हॉरिजॉन्टल लाइन हमने ड्रॉ की है इससे बिल्डिंग का टॉप कितनी ऊपर है, यहां पर हमने फाइंड कर लिया है 28.5 मीटर। ए से एफ तक है ये। हमें फाइंड करना है डी ई। डी ई फाइंड करने के लिए हमें ई एफ पता होना चाहिए और डी एफ पता होना चाहिए। सबसे पहले ई एफ पता लगा लेते हैं। ई एफ पता लगाने के लिए ट्राइएंगल लेंगे हम, triangle A E F. So solution में मैं लिखता हूं in triangle A E F. A E F में आप देख सकते हो इस वाले ट्राइएंगल में यहां पर एंगल बनता है 60 डिग्री का। हमें परपेंडिकुलर दिया गया है, बेस फाइंड करना है। आपको पता होगा परपेंडिकुलर अपॉन में बेस ये इक्वल होता है टेन थीटा के इक्वल, यानी कि यहां पर मैं लिख सकता हूं टेन थीटा की जगह पर आ जाएगा ये एंगल 60 डिग्री इक्वल्स टू का साइन लगा देंगे। परपेंडिकुलर ए एफ है जो हमें 28.5 दिया गया है, यानी यहां पर पहले ए एफ ही लिख लेते हैं। ए एफ आ जाएगा, डिनोमिनेटर में आ जाएगा हमारा बेस यानी कि E F. Triangle A E F में टेन थीटा वाली टर्म का यूज करके इस कंक्लूजन पर हम पहुंचे। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। टेन थीटा की वैल्यू कितनी होती है guys, root three equals to में ए एफ की वैल्यू आप देख सकते हो यहाँ पर है 28.5, तो यहाँ पर आ जाएगा 28.5 और डिनोमिनेटर में आ जाएगा हमारा ई एफ। हमें फाइंड करनी है ई एफ की वैल्यू। ई एफ की वैल्यू फाइंड करने के लिए रूट थ्री और ई एफ इन दोनों की पोजीशन को चेंज कर देंगे, क्रॉस में चेंज हम कर सकते हैं। सो यहां पर आ जाएगा हमारा ई एफ इक्वल्स टू में 28.5 एज it is और डिनोमिनेटर में यहाँ पर रूट थ्री ऊपर है, इस साइड शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा डिवाइड में डिनोमिनेटर में आ जाएगा। जो हमारा ये ई एफ है इसकी वैल्यू आ गई 28.5 अपॉन में रूट थ्री। जैसे हमने ई एफ की वैल्यू फाइंड की है बिल्कुल उसी तरह से डी एफ की वैल्यू फाइंड करेंगे। अब ट्राइएंगल लेंगे ए डी एफ। सो यहां पर मैं लिखता हूं in triangle A D F A D F वाले ट्राइएंगल में आप देख सकते हो परपेंडिकुलर दिया गया है डी एफ यानी कि बेस हमें फाइंड करना है, यानी कि अब की बार फिर से यूज करेंगे हम टेन थीटा। सो यहाँ पर मैं लिखता हूँ टेन थीटा की जगह पर आ जाएगा, अब एंगल लिखना है हमें 30 डिग्री, क्योंकि आप देख सकते हो ए डी एफ इस वाले ट्राइएंगल में थीटा हमारा 30 डिग्री एंगल होगा। सो टेन थर्टी डिग्री आ जाएगा, इक्वल्स टू में क्या हो जाएगा ए एफ अपॉन में डी एफ, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। सो यहाँ पर आ जाएगा ए एफ अपॉन में डी एफ। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे, टेन थर्टी की वैल्यू आपको पता ही होगा वन अपॉन में रूट थ्री होती है, इक्वल्स का साइन लगा देंगे। इस ए एफ की वैल्यू यहाँ पर आप देख सकते हो 28.5 हमें गिवन है। इसके बाद डिनोमिनेटर में D F as it is आ जाएगा। हमें पता लगाना है डी एफ की वैल्यू। डी एफ की वैल्यू पता लगाने के लिए क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे, डी एफ को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो डी एफ ही रहेगा, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। रूट थ्री को 28.5 से इस तरह क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 28.5 और रूट थ्री इसमें हो जाएगा मल्टीप्लाई। यहाँ पर हमने दो वैल्यूज फाइंड कर ली हैं, ई एफ की वैल्यू हमने पता लगा ली 28.5 अपॉन में रूट थ्री और डी से एफ की वैल्यू हमने पता लगा ली 28.5 रूट थ्री। हमें ये पता लगाना है कि जो भी बॉय यानी कि लड़का है वो बिल्डिंग की तरफ कितना मूव किया, यानी कि डी ई की वैल्यू हमें पता लगानी है। सो डी ई की वैल्यू को किस तरह से फाइंड किया जा सकता है, बिल्कुल सिंपल है। इस पूरी लाइन डी एफ में से ई एफ को हटा देंगे तो हमारे पास डी ई बच जाएगा, यानी डी ई फाइंड करने के लिए हम डी एफ में से माइनस कर देंगे ई एफ को। हमें डी एफ की वैल्यू भी पता है और ई एफ की वैल्यू भी पता है, तो इसमें वैल्यूज पुट करते हैं। सबसे पहले आ जाएगा यहाँ पर डी एफ जो हमने फाइंड किया है 28.5 रूट थ्री, इसमें से माइनस करना है हमें ई एफ को, जिसकी वैल्यू यहाँ पर हमने फाइंड की है 28.5 अपॉन में रूट थ्री। आप सिंपली देख सकते हो यहाँ पर फ्रैक्शन है, इसको सोल्व करने के लिए हमें एलसीएम लेना होगा। यहाँ पर रूट थ्री है, इसके नीचे कोई भी वैल्यू नहीं है, सो एलसीएम हमारा रूट थ्री ही रहेगा। रूट थ्री के ऊपर कौन सी वैल्यूज आएंगी, इन चीजों पर हमें ध्यान देना है। अगर हमें एक सिंपल वैल्यू दी गई है और एक फ्रैक्शन में दी गई है तो जो भी फ्रैक्शन वाली वैल्यू है उसके डिनोमिनेटर को सिंपल वैल्यू में मल्टीप्लाई कर देते हैं सोल्व करने के लिए। सो 28.5 रूट थ्री में हम मल्टीप्लाई करेंगे रूट थ्री, मल्टीप्लाई करने पर 28.5 हमारा एज it is रहेगा। रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा 3 बन जाएगा, क्योंकि रूट के अंदर पेयर हो जाएगा। इस तरह से हमारी वैल्यू हो जाएंगी 3 मल्टीप्लाई में 3, रूट के अंदर पेयर बन गया तो एक वैल्यू बाहर आ जाएगी जो 3 होगी। यानी सिंपल वर्ड्स में 28.5 रूट थ्री को अगर रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा 28.5 मल्टीप्लाई में 3। इसके बाद माइनस का साइन एज it is आ जाएगा और ये वाला 28.5 यहाँ पर लिख दिया जाएगा। अब इसको आगे सोल्व करना बिल्कुल सिंपल होगा हमारे लिए। 28.5 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा 85.5 माइनस में 28.5 हमारा एज it is और डिनोमिनेटर में रूट थ्री भी आ जाएगा। 85.5 में से 28.5 को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 57 और डिनोमिनेटर में root three as it is. हमारी वैल्यू डिनोमिनेटर में रूट के अंदर है, यानी कि इसको हमें रैशनलाइज करना होगा, उसके बाद फाइनल आंसर हमें डीई की वैल्यू मिलेगी। तो इसको रैशनलाइज करने के लिए ऊपर वाली वैल्यू 57 एज it is और डिनोमिनेटर में रूट थ्री भी एज it is. Rationalise करने के लिए क्या करना होगा, जो भी डिनोमिनेटर वाली वैल्यू है इसको ऊपर और नीचे दोनों जगह मल्टीप्लाई किया जाएगा, यानी यहाँ पर आ जाएगा रूट थ्री अपॉन में रूट थ्री। इसको मल्टीप्लाई करने पर क्या होगा, 57 को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर हमारा 57 रूट थ्री आ जाएगा और डिनोमिनेटर में क्या होगा, रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो पेयर बन जाएगा, रूट के अंदर एक थ्री बाहर आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा 3। अब इस 3 से 57 को कैंसिल किया जा सकता है, कितने टाइम्स पर किया जा सकता है, 19 टाइम्स पर, क्योंकि 19 थ्री होता है 57। सो 3 से 57 को कैंसिल करेंगे 19 टाइम्स पर, फाइनल हमें डीई की वैल्यू मिलेगी 19 रूट थ्री मीटर। ये 1.5 मीटर टॉल बॉय बिल्डिंग की तरफ मूव करता है 19 रूट थ्री मीटर का डिस्टेंस डी से ई पॉइंट तक। क्वेश्चन नंबर 6 में हमें यही फाइंड करना था, तो ये हो जाता है हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर 7, इसमें है from a point on the ground the angles of elevation of the bottom and top of a transmission tower fixed at the top of 20 metre high building are 45 degree and 60 degree respectively, find the height of the transmission tower. Question number 7 में एक बिल्डिंग है जिसकी हाइट हमें 20 मीटर दी गई है। बिल्डिंग के ऊपर लगा है एक ट्रांसमिशन टावर। ग्राउंड के किसी पॉइंट से ट्रांसमिशन टावर के बॉटम और टॉप पर बनने वाले एंगल्स 45 डिग्री और 60 डिग्री हमें दिए गए हैं। हमें पता लगाना है ट्रांसमिशन टावर की हाइट कितनी होगी। सो सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी सिचुएशन यहाँ पर दी गई है इसके लिए फिगर बनाएंगे। सबसे पहले बनाएंगे 20 मीटर हाइट वाली बिल्डिंग। सो मान लेते हैं ये हमारा पॉइंट बी है, ये हमारा पॉइंट सी है। बी से लेकर सी तक ये हमारी बिल्डिंग हो जाती है जिसकी हाइट हमें दी गई है 20 मीटर। सो ये हो गई हमारी बिल्डिंग। बिल्डिंग के ऊपर लगा है ट्रांसमिशन टावर। सो मान लेते हैं ये हमारा पॉइंट डी है, सी से डी तक ये ट्रांसमिशन टावर है जिसकी हाइट हमें फाइंड करनी है। इसके अलावा हमें ये बोला गया है कि ग्राउंड के किसी पॉइंट से बॉटम और टॉप पर बनने वाले एंगल्स 45 और 60 डिग्री हैं। तो मान लेते हैं ये हमारा ग्राउंड का कोई पॉइंट है ए, इस ए पॉइंट से ट्रांसमिशन टावर के बॉटम पर जो एंगल बनता है वो दिया गया है 45 डिग्री और जो टॉप पर बनता है यानी कि ये वाली लाइन जो एंगल बनाएगी ग्राउंड के साथ ये हो जाएगा हमारा 60 डिग्री। जो भी इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में दी गई थी उससे हमने फिगर तैयार कर लिया है। अब ट्रांसमिशन टावर यानी कि सी डी हमें फाइंड करना होगा। सी डी फाइंड करने के लिए सबसे पहले हमें पता होना चाहिए बेस ए बी। सो सबसे पहले ए बी फाइंड करेंगे। ए बी फाइंड करने के लिए ट्राइंगल लेंगे ए बी सी। सॉल्यूशन में यहां पर मैं लिख लेता हूं in triangle A B C. Triangle A B C में आप देख सकते हो परपेंडिकुलर पता है, बेस फाइंड करना है। परपेंडिकुलर अपॉन में बेस ये होता है टेन थीटा के इक्वल। सो यहां पर आ जाएगा हमारा टेन थीटा की जगह पर आप देख सकते हो इस वाले ट्राइंगल में ये एंगल है 45 डिग्री का, यानी कि tan 45 degree equals to में परपेंडिकुलर है हमारा बी सी और बेस है हमारा ए बी। यहां पर आ जाएगा हमारा बी सी अपॉन में ए बी। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है गाइज 1, सो इसकी जगह पर लिख देंगे 1 इक्वल्स का साइन लगा के यहाँ पर आप देख सकते हो बी सी, इसकी वैल्यू हमें 20 गिवन है, सो यहाँ पर आ जाएगा 20 और अपॉन में ए बी हमारा एज it is. यहाँ से हमें ए बी यानी कि बेस फाइंड करना है तो ए बी को इस तरफ 1 में मल्टीप्लाई कर देंगे, क्रॉस में मल्टीप्लाई होगा। सो ए बी को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी ही रहेगा और इक्वल्स टू में आ जाएगा 20। ए बी हमारा बेस है जो हमने यहाँ पर फाइंड कर लिया है 20। सो फिगर में यहाँ पर लिख देते हैं 20। अब इसके बाद हम लेंगे ट्राइंगल ए बी डी, बड़ा वाला ट्राइंगल लेंगे। सो यहाँ पर मैं लिखता हूं in triangle A B D. Triangle A B D में इस वाले ट्राइंगल में आप देख सकते हो बेस हमें पता है, हाइट हमें पता लगानी है, बी से डी का डिस्टेंस हमें पता लगाना है। सो परपेंडिकुलर अपॉन में बेस ये होता है टेन थीटा के इक्वल। फिर से यहां पर आ जाएगा हमारा टेन थीटा की जगह पर वैल्यू हमारी चेंज हो जाएगी। ए बी डी वाले ट्राइंगल में ये एंगल कितने डिग्री का है, 60 डिग्री का। सो यहां पर आ जाएगा tan 60 degree equals to में हो जाएगा हमारा बी डी अपॉन में ए बी, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस यानी कि बी डी अपॉन में ए बी आ जाएगा। अब वैल्यूज पुट करेंगे। टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है गाइज रूट थ्री, पुट कर देंगे टेन सिक्सटी की जगह पर इक्वल्स का साइन लगा देंगे। बी डी की वैल्यू हमें नहीं पता है, यही हमें फाइंड करना है, तो B D as it is आ जाएगा। डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो ए बी की वैल्यू यहाँ पर हमने 20 फाइंड की थी, सो इस ए बी की जगह पर आ जाएगा 20। यहां से हमें बी डी की वैल्यू फाइंड करनी है तो 20 को इस साइड में शिफ्ट करना होगा, यहां पर डिवाइड में है, इस तरफ आके हो जाएगा मल्टीप्लाई। रूट थ्री को 20 में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 20 रूट थ्री इक्वल्स टू में बी डी। बी डी की वैल्यू यहां पर हमने फाइंड कर ली है 20 रूट थ्री, यानी कि बिल्डिंग और उसके ऊपर जो टावर लगा है दोनों की हाइट को मिला देंगे तो 20 रूट थ्री मीटर हो जाएगा। लेकिन हमें तो सिर्फ ट्रांसमिशन टावर की हाइट फाइंड करनी है। सो ट्रांसमिशन टावर की हाइट फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, जो हमारा बी डी हमने फाइंड किया है बी डी में से इस बिल्डिंग को हटा देते हैं, बिल्डिंग की हाइट को माइनस कर देते हैं, तो सी डी यानी कि ट्रांसमिशन टावर की हाइट हमें मिल जाएगी। तो बिल्कुल सिंपल सी डी यानी कि ट्रांसमिशन टावर की हाइट फाइंड करने के लिए सी डी इक्वल्स टू में क्या करेंगे, जो बी डी है इसमें से बी सी को माइनस कर देंगे। यहां पर हमारा आ जाएगा बी डी, इसमें से माइनस करेंगे बी सी को, तो ट्रांसमिशन टावर यानी कि सी डी की वैल्यू हमें मिल जाएगी। तो यहाँ पर वैल्यूज पुट करते हैं। बी डी की वैल्यू यहाँ पर हमने फाइंड की है ट्वेंटी रूट थ्री लिख देते हैं, इसमें से माइनस करेंगे बी सी यानी कि बिल्डिंग की हाइट को, जो यहाँ पर है बी सी की वैल्यू ट्वेंटी। अब बिल्कुल सिंपल ट्वेंटी रूट थ्री में से ट्वेंटी को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा रूट थ्री। अगर किसी ने ऐसा किया तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा गाइज। यहाँ पर हमने ट्वेंटी को रूट थ्री से अभी तक मल्टीप्लाई नहीं किया है तो ट्वेंटी इसमें से माइनस नहीं कर सकते। ट्वेंटी रूट थ्री में से ट्वेंटी को माइनस नहीं किया जा सकता है जब तक हम ट्वेंटी में रूट थ्री मल्टीप्लाई नहीं करेंगे। बहुत सारे बच्चे इस तरह की मिस्टेक कर देते हैं, इस छोटे से पॉइंट को ध्यान रखना है। अब यहाँ पर किया क्या जाएगा ये समझ लो। देख सकते हो आप, इसमें भी ट्वेंटी है, इसमें भी ट्वेंटी है, तो यहाँ से ट्वेंटी कॉमन ले लेते हैं, ब्रैकेट लगा देंगे। इसमें से ट्वेंटी कॉमन लेने पर बचेगा क्या, रूट थ्री यहां पर लगा देते हैं। इसके बाद माइनस का साइन एज it is, यहां पर ट्वेंटी है और ट्वेंटी ही हमने कॉमन ले लिया है। ट्वेंटी में से ट्वेंटी कॉमन लेने पर बचेगा क्या गाइज, वन। बिल्कुल सिंपल है, इन दोनों टर्म्स में से ट्वेंटी कॉमन ले लेंगे तो ब्रैकेट के अंदर रूट थ्री माइनस में वन वैल्यू हमें मिल जाएगी। यही हाइट होगी सी डी यानी कि ट्रांसमिशन टावर की। ये हाइट होगी ट्रांसमिशन टावर की, इसके आगे यूनिट भी लिख देते हैं जो हो जाएगी मीटर। यही हमें फाइंड करनी थी, तो क्वेश्चन नंबर सेवन का हो जाता है ये आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवन इसी आंसर के साथ हो जाता है कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर एट के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर एट, इसमें है a statue is 1.6 metre tall, stands on the top of a pedestal from a point on the elevation of the top of the statue is 60 degree and from the same point the angle of elevation of the top of the pedestal is 45 degree. Find the height of the pedestal. Question number eight में कोई स्टैचू है जिसकी हाइट 1.6 मीटर दी गई है। स्टैचू को एक पेडिस्टल पर रखा गया है। पेडिस्टल एक बेस होता है किसी स्टैचू या फिर किसी मूर्ति को रखने के लिए, यानी सिंपल वर्ड्स में पेडिस्टल के ऊपर स्टैचू को रखा गया है जिसकी हाइट है 1.6 मीटर। अब किसी एक पॉइंट से एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है स्टैचू के टॉप पर 60 डिग्री का, और उसी सेम पॉइंट से एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है पेडिस्टल के टॉप पर 45 डिग्री। तो हमें पता लगाना है पेडिस्टल की हाइट कितनी होगी। सो क्वेश्चन नंबर एट के लिए सबसे पहले सॉल्यूशन में बना लेंगे फिगर। सपोज कर लेते हैं ये हमारा बी पॉइंट है और ये हमारा सी पॉइंट है। बी से लेकर सी तक ये हमारा पेडिस्टल हो जाएगा और इस पेडिस्टल के ऊपर रखा गया है स्टैचू, यानी कि सी से इस पॉइंट डी तक ये हमारा एक स्टैचू हो जाएगा सी डी। इसके बाद ग्राउंड पर हमारा मान लेते हैं ये है पॉइंट ए। इस ए पॉइंट से स्टैचू के टॉप पर, ये स्टैचू का टॉप है, सो स्टैचू के टॉप पर एंगल बनता है गाइज 60 डिग्री का, ये हमें दिया गया है। इस एंगल के अलावा इस सेम पॉइंट से पेडिस्टल के टॉप पर जो एंगल बनता है वो 45 डिग्री का है। सो पेडिस्टल के टॉप पर बनने वाला ये एंगल हो जाएगा, यहां पर ये दिया गया है हमें 45 5 डिग्री। ग्राउंड से स्टैचू के टॉप पर बनने वाला एंगल 60 डिग्री है और ग्राउंड से पेडेस्टल के टॉप पर बनने वाला एंगल 45 डिग्री हमें दिया गया है। इसके अलावा हमें यह भी दिया है कि स्टैचू की हाइट 1.6 मीटर है। स्टैचू हमारा सी से डी है तो इसकी हाइट हो जाएगी यहाँ पर 1.6। हमें पेडेस्टल यानी कि बी सी का पता लगाना है। बी सी पता लगाने के लिए सबसे पहले मैं ट्राइएंगल लूंगा ए बी सी। सॉल्यूशन में लिख लेता हूं यहां पर मैं in triangle A B C. Triangle A B C में जो ये परपेंडिकुलर है और बेस है इनका रिलेशन पता लगाएंगे। परपेंडिकुलर अपॉन में बेस ये होता है टेन थीटा के इक्वल। सो सबसे पहले तो यहां पर आ जाएगा गाइज टेन थीटा की जगह पर क्या आएगा, ट्राइएंगल ए बी सी में ये एंगल कितने डिग्री का है, 45 डिग्री का। सो यहां पर टेन फोर्टी फाइव आ जाएगा, इक्वल्स टू का साइन लगाएंगे। टेन थीटा के इसके इक्वल होता है परपेंडिकुलर अपॉन में बेस यानी कि बी सी अपॉन में आ जाएगा ए बी। लिख देते हैं यहां पर बी सी अपॉन में ए बी यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। अब इनकी वैल्यूज पुट करेंगे। टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू होती है गाइज वन इक्वल्स का साइन लगाएंगे, ना ही हमें यहाँ पर बी सी की वैल्यू पता है और ना ही ए बी की वैल्यू पता है, तो इनको एज it is यहाँ पर लिखेंगे। बी सी भी हमारा एज it is आएगा और ए बी भी एज it is आएगा। इसके बाद आप यहां पर देख सकते हो ए बी डिवाइड में है, अगर इस साइड शिफ्ट कर देंगे तो ये वन में क्रॉस में मल्टीप्लाई हो जाएगा। ए बी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ए बी ही रहेगा और इक्वल्स टू में बचेगा बी सी। ये हमारी हो जाएगी गाइज फर्स्ट इक्वेशन। इस इक्वेशन में आप देख सकते हो कि ए बी और बी सी ये एक दूसरे के इक्वल है। इस फर्स्ट इक्वेशन के बाद अब ट्राइएंगल लूंगा मैं A B D triangle. So यहां पर मैं लिख लेता हूं in triangle A B D. A B D triangle में हम फिर से परपेंडिकुलर अपॉन में बेस करेंगे, यानी कि ये फिर से हो जाएगा हमारा टेन थीटा के इक्वल। अब थीटा की वैल्यू चेंज हो जाएगी। आप देख सकते हो ए बी डी में ये एंगल कितने डिग्री का है, 60 डिग्री का, यानी कि यहां पर आ जाएगा tan 60 degree equals to में टेन थीटा इक्वल होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस के। यहां पर आप परपेंडिकुलर देख सकते हो बी से डी तक है, लेकिन इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं बी सी प्लस में सी डी। अगर बी सी और सी डी को ऐड करेंगे तो ये पूरा परपेंडिकुलर बन जाता है। सो यहां पर मैं लिख सकता हूं इसे इस तरह से बी सी प्लस में सी डी और डिनोमिनेटर में आ जाएगा हमारा बेस यानी कि ए बी, डिनोमिनेटर में ए बी हमारा आ जाएगा। अब वैल्यूज पुट करेंगे। टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री, सो इस टेन सिक्सटी की जगह पर लिख देंगे यहां पर रूट थ्री, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। ये है हमारा बी सी, आप देख सकते हो बी सी की वैल्यू हमें नहीं पता है तो बी सी हमारा एज it is आ जाएगा, प्लस का साइन लगा लेंगे। यहां पर है हमारा सी डी, सी डी की वैल्यू हमें 1.6 दी गई है, सो सी डी की जगह पर आ जाएगा 1.6 और डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो ए बी दिया गया है। अब ए बी और बी सी ये एक दूसरे के इक्वल हैं फर्स्ट इक्वेशन से, सो इस ए बी की जगह पर मैं बी सी लिख सकता हूं बाय फर्स्ट इक्वेशन। लिख देता हूं यहां पर ए बी की जगह बी सी, क्योंकि ये एक दूसरे के इक्वल हैं। अब जो भी हमारी ये इक्वेशन बनी है इसको यहाँ पर सोल्व कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर BC को रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्रॉस में ये है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमें मिलेगा BC root three equals का साइन लगाएंगे तो BC plus में 1.6 हमारा एज it is आ जाएगा। हमें इस इक्वेशन से पेडिस्टल यानी कि BC की वैल्यू फाइंड करनी है, तो BC वाली टर्म्स को एक साइड में रखना पड़ेगा। इस साइड में हमारा BC root three as it is रहेगा, इसके बाद यहाँ पर प्लस का BC है, इस तरफ आके हो जाएगा माइनस का BC equals to में आ जाएगा 1.6 एज it is. अब आप यहां पर देख सकते हो इस वाली टर्म में भी BC आता है और इस वाले टर्म में भी BC है, यानी कि BC को कॉमन लिया जा सकता है। सो BC common लेने के बाद बचेगा क्या, आप देख सकते हो BC root three में से BC को कॉमन ले लिया तो आ जाएगा हमारा रूट थ्री, इसके बाद माइनस का साइन ये वाला एज it is आ जाएगा। यहां पर BC है, BC को ही हमने कॉमन ले लिया तो बचा क्या हमारा 1, ब्रैकेट लगा के इक्वल्स का साइन लगाएंगे और 1.6 हमारा एज it is आ जाएगा। हमें BC की वैल्यू पता लगानी है तो रूट थ्री माइनस वन को दूसरी साइड में शिफ्ट करना पड़ेगा। सो इस साइड में हमारा BC as it is रहेगा, इक्वल्स टू में आ जाएगा 1.6 और डिनोमिनेटर में चला जाएगा। BC के साथ रूट थ्री माइनस वन कैसे है, मल्टीप्लाई में, तो दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे, ये हो जाएगा डिवाइड में, यहां पर आ जाएगा रूट थ्री माइनस में वन। ये हमारी BC की वैल्यू हो जाएगी, लेकिन फाइनल आंसर हमारा ये नहीं होगा क्योंकि आप देख सकते हो डिनोमिनेटर में रूट के अंदर वैल्यू है। इस वैल्यू को रूट से बाहर निकालने के लिए रैशनलाइज करना होगा। रैशनलाइज करने के लिए मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे, जो भी डिनोमिनेटर में वैल्यू दी गई है इनको मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर और नीचे। ध्यान रखना है इनके बीच वाला साइन हमें चेंज कर देना है। सो यहां पर आ जाएगा हमारा रूट थ्री, साइन यहां पर आप देख सकते हो माइनस का है, इसे चेंज करके कर देंगे प्लस का और वन हमारा एज it is आ जाएगा। डिनोमिनेटर में भी यही करेंगे, रूट थ्री प्लस में वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। ऊपर और नीचे रूट थ्री प्लस वन से मल्टीप्लाई करने के बाद इसको सोल्व करेंगे तो यहां पर हमारा 1.6 मल्टीप्लाई में रूट थ्री प्लस में वन एज it is रहेगा। इसके बाद डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो ए माइनस में बी, ए प्लस में बी इस फॉर्म में दिया गया है, ए माइनस में बी और ए प्लस में बी। और ये किसका फॉर्मूला होता है guys, A square minus B square का। क्लास एट्थ और नाइन्थ में आपने इस फॉर्मूले का यूज किया होगा। डिनोमिनेटर में जो भी हमारी ये वैल्यूज हैं उन पे ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो हो जाएगा ए का स्क्वायर, यानी कि रूट थ्री का स्क्वायर। रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो थ्री हो जाता है। देख सकते हो ये है रूट थ्री, इसका स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, बचेगा हमारा थ्री। सो डिनोमिनेटर में यहाँ पर आ जाएगा थ्री, इसके बाद यहाँ पर है वन, इसका भी स्क्वायर करेंगे, वन का स्क्वायर वन ही होता है। इससे पहले यहाँ पर माइनस का साइन आ जाएगा, ये वाला माइनस का साइन आ गया, बी का स्क्वायर यानी कि वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही हमें मिलेगा। बिल्कुल सिंपल है, डिनोमिनेटर में जो भी हमारी वैल्यूज हैं उनको इस फॉर्मूले से सॉल्व करेंगे। इसके बाद यहां पर गाइज 1.6 ब्रैकेट रूट थ्री प्लस में वन तो एज it is आ जाएगा और डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो थ्री माइनस में वन, थ्री में से वन को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा गाइज टू। अब इस टू से वन पॉइंट सिक्स को कैंसिल किया जा सकता है। टू से वन पॉइंट सिक्स को कैंसिल करेंगे, टू के टेबल में सिक्सटीन कब आता है, एट जा पर, लेकिन यहाँ पर वन पॉइंट सिक्स है, पॉइंट के पीछे वाली वैल्यू हमने ले ली है तो इसको कैंसिल करने पर हमें मिलेगा जीरो पॉइंट एट। यानी जो भी हमारा ये फाइनल आंसर है, पेडिस्टल की हाइट है, वो हमें मिल जाता है यहाँ पर zero point eight bracket root three plus में वन और इसकी यूनिट हो जाएगी मीटर। यही हो जाएगी इस बीसी की हाइट यानी कि पेडिस्टल की लंबाई या फिर कह सकते हैं पेडिस्टल की ऊंचाई। इसी पेडिस्टल की हाइट हमें क्वेश्चन नंबर एट में फाइंड करनी थी, यानी कि इसी आंसर के साथ क्वेश्चन नंबर एट हो जाता है कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर नाइन के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें है the angle of elevation of the top of the building from the foot of the tower is thirty degree and the angle of the top of the tower from the foot of the building is sixty degree. If the tower is fifty metre high find the height of the building. Question number nine में एक टावर है और एक बिल्डिंग है। टावर की हाइट हमें दी गई है फिफ्टी मीटर, बिल्डिंग की हाइट हमें पता लगानी है। कंडीशन क्या दी है कि बिल्डिंग के टॉप से एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है टावर के फुट पर थर्टी डिग्री का और एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है टावर के टॉप से फुट ऑफ द बिल्डिंग पर सिक्सटी डिग्री का। तो हमें पता लगाना है बिल्डिंग की हाइट कितनी होगी। सॉल्यूशन में सबसे पहले क्वेश्चन नंबर नाइन के लिए फिगर बनाएंगे। फिगर बना लिया तो इजी हो जाएगा क्वेश्चन हमारे लिए। सबसे पहले बना लेते हैं टावर जिसकी हाइट हमें फिफ्टी मीटर दी गई है। मान लेते हैं इस फिगर में ये ए से लेकर बी तक टावर है जिसकी हाइट हमें फिफ्टी मीटर दी गई है। टावर के टॉप से बिल्डिंग के फुट पर सिक्सटी डिग्री का एंगल बनता है, तो हमें एक बिल्डिंग भी बनानी होगी। मान लेते हैं सी से लेकर डी तक हमारी बिल्डिंग हो गई है, ये टावर का टॉप है। टावर के टॉप से बिल्डिंग के फुट पर कितने डिग्री का एंगल बनता है, सिक्सटी डिग्री का। ये हमें दिया गया है क्वेश्चन में। इसके अलावा हमें यह भी कहा गया है कि बिल्डिंग के टॉप से टावर के फुट पर थर्टी डिग्री का एंगल बनता है। सो सी डी हमारी ये बिल्डिंग है, इसके टॉप से टावर के फुट पर एंगल बनता है थर्टी डिग्री। अब बिल्डिंग की हाइट कितनी होगी, यानी कि सी डी की वैल्यू हमें पता लगानी है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले हम ट्रायंगल लेंगे ए बी डी, इसका परपेंडिकुलर हमें पता है, बेस यहां पर फाइंड कर लिया जाएगा। सो सॉल्यूशन में सबसे पहले यहां पर लिख देता हूं मैं in triangle A B D. Triangle A B D का परपेंडिकुलर हमें पता है, बेस हमें फाइंड करना है। परपेंडिकुलर अपॉन में बेस ये इक्वल होता है गाइज टेन थीटा के। सो यहां पर आ जाएगा हमारा टेन थीटा की जगह पर आप देख सकते हो ए बी डी में ये वाला एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है सिक्सटी डिग्री का, यानी कि यहां पर आ जाएगा हमारा tan sixty degree equals to में परपेंडिकुलर अपॉन बेस हो जाएगा। परपेंडिकुलर हमारा ए बी है और बेस हमारा गाइज है बी से डी तक। ये हमारी इक्वेशन बनी है, तो इसमें अब वैल्यूज पुट कर लेते हैं। टेन सिक्सटी डिग्री किसके इक्वल होता है, रूट थ्री के। सो टेन सिक्सटी की जगह पर आ जाएगा हमारा रूट थ्री, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। ऊपर आप देख सकते हो ए बी दिया गया है, ए बी की वैल्यू आप देख सकते हो फिफ्टी है, सो ए बी की जगह पर आ जाएगा फिफ्टी और डिनोमिनेटर में बी डी हमारा एज it is रहेगा। यहां से हमें फाइंड करनी है बी डी की वैल्यू, और बी डी की वैल्यू फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, जो रूट थ्री है इसको यहां पर डिनोमिनेटर में लेकर आ जाएंगे और जो बी डी है इसको यहां पर रूट थ्री की जगह पर लेकर आ जाएंगे। क्रॉस में जो भी टर्म्स है उनको चेंज किया जा सकता है। सो यहां पर आ जाएगा हमारा बी डी इक्वल्स टू में हमारा फिफ्टी एज it is रहेगा और डिनोमिनेटर में जहां बी डी था वहां पर रूट थ्री इसकी जगह पर रख देंगे, यानी कि बी डी की वैल्यू आ जाएगी हमारी फिफ्टी अपॉन में रूट थ्री। बी डी की वैल्यू हमने फाइंड कर ली है फिफ्टी अपॉन में रूट थ्री। इसको रैशनलाइज नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारा फाइनल आंसर नहीं है। फाइनल आंसर क्या होगा हमारा, डी सी यानी कि बिल्डिंग की हाइट। और बिल्डिंग की हाइट फाइंड करने के लिए मैं ट्राइएंगल लूंगा बी डी सी, ये वाला ट्राइएंगल। तो यहां पर मैं लिख लेता हूं in triangle B D C, triangle B D C में हमें बी डी की वैल्यू तो पता है, बी डी की वैल्यू का यूज करके सी डी की वैल्यू फाइंड की जा सकती है। यानी कि यहां पर क्या करेंगे, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस रखेंगे। परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है टेन थीटा के इक्वल। यहां पर फिर से आ जाएगा हमारा टेन थीटा की जगह पर आप इस ट्राइएंगल में देख सकते हो जो एंगल ऑफ एलिवेशन है ये थर्टी डिग्री है, यानी कि टेन थर्टी डिग्री हो जाएगा इक्वल्स टू में परपेंडिकुलर कितना है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि यहां पर आ जाएगा परपेंडिकुलर सी डी अपॉन में बेस आ जाएगा बी डी। अब इनकी वैल्यूज पुट करेंगे, बिल्कुल सिंपल है। टेन थर्टी डिग्री इसकी वैल्यू होती है गाइज वन अपॉन में रूट थ्री इक्वल्स का साइन लगा देंगे। यहां पर है सी डी, इसकी वैल्यू हमें नहीं पता है तो सी डी हमारा एज it is आ जाएगा। इसके बाद आप यहां पर देख सकते हो डिनोमिनेटर में है बी डी और इसकी वैल्यू हमने यहां पर फाइंड की है फिफ्टी अपॉन में root three. So C D के डिनोमिनेटर में आ जाएगा फिफ्टी अपॉन में रूट थ्री। अब इसको आगे यहां पर सोल्व कर लेते हैं गाइज। सबसे पहले ये वाला वन अपॉन में रूट थ्री यहां पर आ जाएगा as it is one upon में रूट थ्री के बाद आप यहां पर देख सकते हो हमें सी डी यानी कि बिल्डिंग की हाइट फाइंड करनी है। सो इस सी डी की वैल्यू फाइंड करने के लिए जो भी सी डी के डिवाइड में फिफ्टी अपॉन रूट थ्री है इसको दूसरी साइड में शिफ्ट करना पड़ेगा। Fifty upon root three C D के साथ डिवाइड में है, इस साइड शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा गाइज मल्टीप्लाई में फिफ्टी अपॉन में रूट थ्री इक्वल्स टू में हमारा C D as it is आ जाएगा। जो भी यहां पर सी डी के डिनोमिनेटर में वैल्यू थी इसको इस साइड शिफ्ट किया तो ये मल्टीप्लाई में हो गई। अब वन को फिफ्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा फिफ्टी ही रहेगा। इसके बाद डिनोमिनेटर में रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री हो जाएगा और इक्वल्स टू में सी डी हमारा एज it is रहेगा। जो हमारा ये सी डी यानी कि बिल्डिंग की हाइट है ये आ जाती है हमारी 50 अपॉन में 3 मीटर। 50 अपॉन में 3 ये अभी प्रॉपर फ्रैक्शन में है। अगर इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करना चाहते हैं तो वो भी बिल्कुल इजीली किया जा सकता है। जो भी हमारी ऊपर वाली वैल्यू है उसको रखेंगे अंदर 50 है और इसके नीचे वाली वैल्यू से डिवाइड कर दिया जाएगा। डिनोमिनेटर में यहाँ पर 3 है, 3 से 50 को डिवाइड करेंगे, 3 वन आ जाएगा यहाँ पर 3, 5 में से 3 को माइनस करेंगे आ जाएगा 2, ये वाली 0 आ जाएगी यहाँ पर। इसके बाद 3 के टेबल में 20 नहीं आता है लेकिन 6 जा पर आता है 18, 20 में से 18 को माइनस करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा 2। तो जो भी हमारा ये 50 अपॉन में 3 है, अगर इसको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में लिखना है तो सबसे पहले जो भी क्वोशंट हमारा यहाँ पर आया है वो आ जाएगा। सबसे पहले तो यहाँ पर लिख लेते हैं सी डी इक्वल्स टू में, सी डी के इक्वल में क्या है 50 अपॉन में 3, 50 को 3 से डिवाइड करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या आएगी गाइज, सबसे पहले तो आ जाएगा हमारा ये 16। इसके बाद जो भी रिमाइंडर बचा है, रिमाइंडर हमारा 2 बचा है और डिवाइड हमने किससे किया था 3 से, तो 2 के डिनोमिनेटर में आ जाएगा 3। अगर हम 50 अपॉन 3 को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा sixteen is to two upon में 3 मीटर। यही हो जाएगी हमारी सी डी की वैल्यू यानी कि इस बिल्डिंग की हाइट। इसी बिल्डिंग की हाइट हमें फाइंड करनी थी, तो क्वेश्चन नंबर 9 के आंसर के साथ क्वेश्चन नंबर 9 हो जाता है कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर 10 के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर 10, इसमें दिया है two poles of equal heights are standing opposite to each other on either side of the road which is 80 metre wide. From a point between them on the road the angle of elevation of the top of the pole is 60 degree and 30 degree respectively. Find the height of the pole and the distance of the point from the poles. Question number 10 में जो भी सिचुएशन दी गई है उसको फिगर के साथ एक्सप्लेन करता हूं। फिगर हमें दिया नहीं गया है, खुद से बनाना होगा। सो सबसे पहले यहां पर दिया है कि एक 80 मीटर वाइड रोड है, तो मान लेते हैं बी पॉइंट से लेकर सी पॉइंट तक ये 80 मीटर की रोड है। इस रोड के दोनों किनारों पर क्या लगे हैं, इक्वल हाइट के पोल लगे हुए हैं। तो बी पॉइंट पर मान लेते हैं ये ए बी पोल है और इस सी पॉइंट पर यहां पर डी, ये वाला पॉइंट हो जाएगा सी से लेकर डी तक, ये हमारा दूसरा पोल हो गया। ए बी और सी डी ये दोनों इक्वल पोल हैं, सड़क के दोनों किनारों पर लगे हुए हैं। दोनों पोल्स से सड़क के किसी एक पॉइंट पर एंगल ऑफ एलिवेशन बनते हैं 60 डिग्री और 30 डिग्री। सो मान लेते हैं इस वाले पोल से सड़क के इस पॉइंट पर, इस पॉइंट को नाम दे देते हैं ई पॉइंट पर एंगल बनता है 30 डिग्री का, और जो दूसरा वाला हमारा ये पोल है इस पोल से इसी पॉइंट पर एंगल बनता है 60 डिग्री का। ये सिचुएशन हमें क्वेश्चन नंबर 10 में दी गई है। अब हमें पता लगाना है कि जो भी हमारा ए बी और डी सी ये दोनों पोल हैं, इनकी हाइट क्या होगी। इसके अलावा हमें ये भी पता लगाना है कि जो भी रोड पर ये पॉइंट है, इस पॉइंट से ये दोनों पोल कितनी कितनी दूरी पर हैं। जो भी क्वेश्चन नंबर 10 में प्रॉब्लम दी गई थी फिगर के साथ आपके सामने एक्सप्लेन कर दी गई है। अब सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी हमारा ए बी और डी सी पोल हैं, इनकी हाइट को मान लेंगे एच की, इनकी ऊंचाई एच है। इसके अलावा रोड पर जो हमारा पॉइंट ई है, इस ई से लेकर सी तक के डिस्टेंस को मान लेंगे एक्स। तो आप बताओ मुझे बी से लेकर ई तक डिस्टेंस कितना होगा। बी से सी तक का टोटल डिस्टेंस हमें 80 दिया गया है, ये हमारा एक्स हो जाता है। तो बी से ई तक का डिस्टेंस कितना होगा, जो टोटल डिस्टेंस है बी सी, इसमें से इस डिस्टेंस को हटा देंगे तो मिल जाएगा हमें बी से ई का डिस्टेंस, यानी कि टोटल डिस्टेंस 80 माइनस करेंगे इसमें से इस वाले डिस्टेंस एक्स को, तो ये बी ई हो जाएगा। कुछ सिंपल सिंपल कैलकुलेशन हमने फिगर में ही कर ली है। तो सबसे पहले यहां पर मैं लिख देता हूं, let A B and D C are equal poles with height H. मान लेते हैं कि ए बी और डी सी ये हमारे दोनों इक्वल पोल हैं जिन दोनों की हाइट एच हो जाती है। दोनों इक्वल हैं तो दोनों की सेम हाइट एच हमने मान ली है। इसके बाद सबसे पहले हम ट्राइएंगल लेंगे डी सी ई। सो यहां पर मैं लिख लेता हूं in triangle D C E, D C E triangle में आप देख सकते हो ये परपेंडिकुलर है एच और बेस है यहां पर एक्स। यहां पर मैं क्या करूंगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस यानी कि एच अपॉन में एक्स करूंगा। परपेंडिकुलर अपॉन बेस किसके इक्वल होता है, टेन थीटा के इक्वल। सो यहां पर आ जाएगा टेन थीटा की जगह इस ट्राइएंगल में आप एंगल देख सकते हो 60 डिग्री का है, सो थीटा की जगह पर आ जाएगा 60 डिग्री। अब जो भी वैल्यूज है उनको पुट करेंगे। हमें ना तो h की वैल्यू पता है और ना ही हमें x की वैल्यू पता है, तो h अपॉन में x एज इट इज आ जाएगा, इक्वल्स टू में टेन सिक्सटी की वैल्यू पुट करनी है। और टेन सिक्सटी की वैल्यू आपको पता होगा हो जाती है यहाँ पर रूट थ्री। यहाँ से हम h की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, यानी कि x को इस तरफ शिफ्ट कर देते हैं, तो इस साइड में हमारे पास h बचेगा, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे, यहाँ पर आ जाएगा root three as it is, x यहाँ पर डिवाइड में है, इस साइड शिफ्ट कर देंगे तो हो जाएगा मल्टीप्लाई में। ये हो जाएगी हमारी फर्स्ट इक्वेशन। इस फर्स्ट इक्वेशन के बाद हम दूसरा ट्राइएंगल लेंगे ए बी ई। सो यहां पर मैं लिख लेता हूं in triangle A B E, A B E वाले ट्राइएंगल में भी हम परपेंडिकुलर अपॉन बेस करेंगे। सो आप देख सकते हो परपेंडिकुलर यहां पर है एच और बेस यहां पर है कितना, 80 माइनस में एक्स। सो यहां पर मैं लिख लेता हूं एच अपॉन में 80 माइनस में x इक्वल्स टू में यहाँ पर भी हो जाएगा हमारा टेन थीटा, क्योंकि perpendicular upon base tan theta होता है। सो यहाँ पर आ जाएगा हमारा टेन और थीटा की जगह पर इस ट्राइएंगल का एंगल देख सकते हो 30 डिग्री आ जाएगा। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे, उसके लिए इसको सोल्व करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो h है और h किसके इक्वल है, रूट थ्री एक्स के फर्स्ट इक्वेशन से। सो इस h की जगह पर हम पुट कर सकते हैं रूट थ्री एक्स, उसके बाद डिनोमिनेटर में 80 माइनस में x ये एज it is आ जाएगा। इसके बाद आप देखो इक्वल्स टू में यहाँ पर कितना है टेन थर्टी डिग्री और इसकी वैल्यू आपको पता होगा होती है वन अपॉन में रूट थ्री। सिंपली यहाँ पर जो भी हमारी h की वैल्यू हमें फर्स्ट इक्वेशन में मिली थी उसको हमने पुट कर दिया और टेन थर्टी की वैल्यू वन अपॉन में रूट थ्री पुट कर दी। अब इनको क्रॉस में मल्टीप्लाई कर लो, रूट थ्री को रूट थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री और एक्स यहाँ पर थ्री के साथ में मल्टीप्लाई एज it is आ जाएगा, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। 80 माइनस में x, इसको 1 से क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे, किसी भी वैल्यू को 1 से मल्टीप्लाई करें तो वो एज it is रहती है। सो 80 माइनस एक्स को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 80 माइनस में x ही रहेगी। हमें यहाँ पर x वेरिएबल मिलता है तो x की वैल्यू यहाँ से फाइंड कर लेते हैं। थ्री एक्स हमारा एज it is रहेगा, माइनस का x है इस तरफ लेकर आ जाएंगे तो ये हो जाएगा प्लस का x इक्वल्स टू में 80 एज it is, three x और x को ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा फोर एक्स इक्वल्स टू में आ जाएगा 80 एज it is. X की वैल्यू यहां से हमें मिल जाएगी 80 और डिवाइड में x के साथ यहां पर जो 4 है, सॉरी ये मल्टीप्लाई में है, इस तरफ भेजेंगे तो हो जाएगा डिवाइड में। 4 से 80 को कैंसिल करेंगे, कितने पर कैंसिल होगा, 20 टाइम्स पर, यानी कि जो भी हमारा x है इसकी वैल्यू हमें मिल जाती है 20। जो भी हमारा ये x है फिगर में आप देखोगे तो ये वाला डिस्टेंस हमें मिल जाता है 20 मीटर, लेकिन हमें पोल की हाइट भी पता लगानी है। सो पोल की हाइट पता लगाने के लिए क्या करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन जो हमारी है उसको यहां पर लिखेंगे। सो यहां पर मैं लिख देता हूं by equation first. First equation से h इक्वल्स टू में क्या है यहां पर रूट थ्री एक्स, ये दोनों एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई में है। सो x की वैल्यू पहले लिख देते हैं जो यहां पर हमने फाइंड की है 20, यहां पर आ जाएगा। उसके बाद x के साथ रूट थ्री मल्टीप्लाई में है, x की जगह पर 20 रख दिया, अब आ जाएगा रूट थ्री। ये हो जाएगी पोल की हाइट, यानी कि ए बी और डी सी जो भी हमारे ये दोनों पोल हैं सड़क के दोनों किनारों पर, इन दोनों की हाइट कितनी है 20 रूट थ्री मीटर। इसके अलावा हमें यह भी बताना है कि रोड पर जो ये पॉइंट है ये पोल्स से कितनी दूरी पर है। ये वाला x तो हमने फाइंड कर लिया है 20, और ये वाला डिस्टेंस फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, आप देख सकते हो इक्वेशन पहले से ही यहां पर है। सो यहां पर लिखेंगे हमारी इक्वेशन 80 माइनस में x, इसमें भी x की वैल्यू पुट कर दो जो हमने यहां पर फाइंड की है 20। सो 80 हमारा एज it is आ जाएगा, माइनस में x की जगह पर 20 लिखेंगे, इक्वल्स टू में आ जाएगा 60। यानी सिंपली जो भी हमारे पोल हैं उनकी हाइट आ जाती है 20 रूट थ्री मीटर। उसके बाद ये वाला पॉइंट डी सी वाले पोल से एक्स यानी कि 20 मीटर के डिस्टेंस पर है और ए बी वाले पोल से कितनी डिस्टेंस पर है 80 माइनस एक्स जो हो जाता है 60 मीटर। यही हमें फाइंड करने थे। सो फाइनल आंसर यहाँ पर लिख देंगे। फाइनल आंसर लिखने के लिए मुझे इस बी और इस लाइन को हटाना होगा। लिखता हूं यहाँ पर, सबसे पहले यहाँ पर है हाइट ऑफ पोल्स जो यहाँ पर हमने फाइंड की है 20 रूट थ्री मीटर। सो यहाँ पर लिख देंगे ये दोनों पोल की हाइट हो जाएगी ए बी और डी सी वाले पोल की। इसके बाद distance of point from pole DC, जो भी हमारा ये पॉइंट है डी सी वाले पोल से इसका कितना डिस्टेंस है एक्स, जिसकी वैल्यू यहां पर हमने फाइंड कर ली है 20 मीटर, तो यहां पर लिख देंगे 20 मीटर। इसके बाद distance of point from pole A B, जो भी रोड पर पॉइंट है उसका ए बी वाले पोल से कितना डिस्टेंस है 80 माइनस में एक्स, यहां पर हमने इसको सोल्व किया तो हमें मिला 60 मीटर, सो यहां पर लिख दिया जाएगा। और यही हो जाएंगे क्वेश्चन नंबर 10 के लिए हमारे, हमारे तीनों आंसर्स। जो भी हमारे पोल हैं उनकी हाइट पता लगा ली, डीसी वाले पोल से जो पॉइंट है सड़क पर वो कितनी दूरी पर है ये भी पता लगा लिया, और एबी वाले पोल से पॉइंट कितनी दूरी पर है ये भी हमने पता लगा लिया। तो इन तीनों आंसरों के साथ क्वेश्चन नंबर 10 हो जाता है कंप्लीट। 11 के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर 11, इसमें है a TV tower stands vertically on a bank of a canal. From a point on the other bank directly opposite to the tower, the angle of elevation of the top of the tower is 60 degree. From another point 20 meter away on the line joining this point to the foot of tower, the angle of elevation of the top of the tower is 30 degree. Find the height of the tower and the width of the canal. Question number 11 में ये फिगर गिवन है तो फिगर से ही समझ लेते हैं। सबसे पहले हमें एक टीवी टावर दिया गया है और टीवी टावर कहां पर है? नहर के किनारे पर, नहर यानी कि कैनाल के किनारे पर। तो हमारी ये है सी से लेकर बी कैनाल, इसके एक किनारे पर ये टावर है और दूसरे किनारे पर जो भी हमारा ये पॉइंट है टावर के टॉप से एंगल ऑफ एलिवेशन इस पॉइंट पर बनता है गाइज 60 डिग्री का, यहां पर हमें दिया गया है। इसके अलावा फुट ऑफ टावर वाली लाइन इस पॉइंट से 20 मीटर दूरी पर, इस पॉइंट पर जो एंगल है टावर के टॉप से वो बनता है 30 डिग्री का। तो हमें पता लगाना है इस टावर की हाइट कितनी होगी और जो भी हमारी ये बी से सी तक कैनाल यानी कि नहर है इसकी विड्थ यानी चौड़ाई कितनी होगी। तो सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी हमारा टावर है इसकी हाइट को मान लेंगे एच और जो भी हमारी कैनाल यानी कि नहर है इसकी चौड़ाई को मान लेंगे एक्स। जो भी हमने ये लेट किया है सॉल्यूशन में लिख देंगे। Let the height of tower be H and the width of the canal be X. जो टावर की हाइट है हमने मान लिया एच होगी और जो विड्थ है कैनल की इसको मान लिया एक्स होगी। इसके बाद सॉल्यूशन में सबसे पहले वाला ट्राइएंगल लेंगे ए बी सी। सो यहां पर मैं लिखूंगा In triangle A B C, A B C वाले ट्राइएंगल में आप देख सकते हो परपेंडिकुलर हमारा एच है और बेस हमारा एक्स है, यानी कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस करेंगे h upon x. Perpendicular upon base किसके इक्वल होता है, टेन थीटा के इक्वल में। सो यहाँ पर आ जाएगा हमारा टेन थीटा की जगह पर इसका एंगल आएगा ट्राइएंगल का, जो कि है 60 डिग्री। अब इसमें टेन सिक्सटी की वैल्यू पुट करेंगे, सो एच अपॉन में एक्स हमारा एज it is रहेगा, इक्वल्स टू में टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री, जो यहाँ पर हमने लिख दी है। अब यहाँ से एच की वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, एच इक्वल्स टू में रूट थ्री आ जाएगा, एच के डिवाइड में यहाँ पर एक्स है, इसको इस तरफ शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा रूट थ्री के साथ मल्टीप्लाई, ये हो जाएगी हमारी first equation. Triangle A B C से हमें फर्स्ट इक्वेशन मिल जाती है। अब दूसरे वाला ट्राइएंगल लेंगे हमारा ए बी डी, तो उसके लिए यहां पर लिख लेता हूं in triangle A B D. Triangle A B D में भी हम परपेंडिकुलर अपॉन में बेस करेंगे। परपेंडिकुलर देख सकते हो यहाँ पर एच है और बेस यहाँ पर बी से लेकर डी तक आप देख सकते हो ये एक्स है और ये 20 है, यानी कि एक्स प्लस में 20 रखेंगे। परपेंडिकुलर आ जाएगा हमारा एच अपॉन में बेस आ जाएगा हमारा एक्स प्लस में 20 और इक्वल्स टू में क्या होगा, हमने परपेंडिकुलर अपॉन बेस किया है जो होता है टेन थीटा के इक्वल। सो यहाँ पर आ जाएगा 10 और थीटा की वैल्यू इस ट्राइएंगल में जो एंगल है वो देख सकते हो 30 डिग्री है, सो यहाँ पर आ जाएगा 30 डिग्री। जो भी हमारी ये इक्वेशन बनी है इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। एच की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में आप देख सकते हो एच इक्वल्स टू में रूट थ्री एक्स है, सो इस एच की जगह पर इसकी वैल्यू आ जाएगी रूट थ्री एक्स इक्वल्स का साइन लगा देंगे। यहाँ पर है टेन थर्टी जिसकी वैल्यू होती है वन अपॉन में रूट थ्री, इसके साथ साथ एच के डिनोमिनेटर में यहाँ पर एक्स प्लस ट्वेंटी है, इसको एज it is यहाँ पर लिख दिया जाएगा। अब इसको सोल्व करेंगे तो एक्स की वैल्यू यानी कि कैनल की विड्थ हमें मिल जाएगी। सोल्व करने के लिए क्रॉस में मल्टीप्लाई कर दो, रूट थ्री को रूट थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री और एक्स रूट थ्री के साथ मल्टीप्लाई में है तो यहाँ पर थ्री के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। इसके बाद इक्वल्स का साइन लगाएंगे, एक्स प्लस ट्वेंटी और वन को क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स प्लस ट्वेंटी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स प्लस ट्वेंटी ही रहेगा। हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है तो इस साइड में हमारा three x as it is आएगा, यहाँ पर एक्स प्लस का है, इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा माइनस का एक्स और इक्वल्स टू में ट्वेंटी। इसको आगे सोल्व कर लेते हैं, यहाँ पर थ्री एक्स में से एक्स को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स इक्वल्स टू में आ जाएगा ट्वेंटी। एक्स की वैल्यू हमें फाइंड करनी है तो एक्स इक्वल्स टू में ट्वेंटी आ जाएगा। एक्स के साथ यहाँ पर टू कैसे है मल्टीप्लाई में, दूसरी साइड शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा डिवाइड में, टू से ट्वेंटी को कैंसिल करेंगे तो ये आएगा टेन टाइम्स पर, यानी जो भी हमारी कैनल यानी कि एक्स है इसकी वैल्यू हो जाती है टेन मीटर। कैनल की विड्थ हमें मिल गई है, एक्स की वैल्यू हमें मिल गई है टेन मीटर। हमें अभी टावर की हाइट भी पता लगानी है। टावर की हाइट पता लगाने के लिए क्या करेंगे, जो भी हमारी फर्स्ट इक्वेशन थी इसमें एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे। तो सबसे पहले फर्स्ट इक्वेशन को यहाँ पर लिख लेता हूँ, एच इक्वल्स टू में आ जाएगा हमारा रूट थ्री एक्स, अब इसमें वैल्यू पुट करेंगे, एच इक्वल्स टू में हमारा रूट थ्री नहीं लिखेंगे, पहले पहले एक्स की वैल्यू पुट करेंगे। एक्स की वैल्यू हमने यहाँ पर फाइंड की है टेन, सो यहाँ पर आ जाएगा टेन। उसके बाद हम रूट थ्री एक्स कैसे हैं एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई में, तो यहाँ पर एक्स की वैल्यू पुट करने के बाद रूट थ्री को लिख देंगे। ये हो जाएगी टावर की हाइट और ये हो जाएगी हमारी कैनल की विड्थ यानी कि चौड़ाई। यही दोनों चीजें हमें फाइंड करनी थी, सो फाइनल आंसर यहाँ पर लिख देंगे। Height of tower equals to में हाइट ऑफ टावर यहाँ पर हमने फाइंड की है ten root three metre, unit भी लिख देनी है। इसके बाद विड्थ ऑफ कैनल यानी कि एक्स की वैल्यू ये हमने फाइंड की है टेन, सो यहाँ पर आ जाएगा टेन मीटर। यही दोनों हो जाएंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन के आंसर्स और इन्हीं आंसर्स के साथ क्वेश्चन नंबर इलेवन हो जाता है कंप्लीट। ट्वेल्व के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इसमें है from the top of a seven metre high building the angle of elevation of the top of a cable tower is sixty degree and the angle of depression of its foot is forty five degree, determine the height of the tower. Question number twelve में एक बिल्डिंग है जिसकी हाइट है सेवन मीटर, इसके अलावा एक केबल टावर भी है। बिल्डिंग के टॉप से एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है केबल टावर पर सिक्सटी डिग्री का। इसके अलावा बिल्डिंग के टॉप से टावर के फुट पर एंगल ऑफ डिप्रेशन बनता है फोर्टी फाइव डिग्री का। तो हमें पता लगाना है टावर की हाइट कितनी होगी। तो जो भी कंडीशन क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में दी गई है, सबसे पहले सॉल्यूशन में इसके लिए फिगर बनाएंगे। यहां पर आप देख सकते हो बिल्डिंग के टॉप से टावर के टॉप पर एंगल बनता है एंगल ऑफ एलिवेशन सिक्सटी डिग्री का। इस लाइन से ये कंक्लूजन निकाला जा सकता है कि बिल्डिंग की हाइट कम होगी और टावर की हाइट ज्यादा होगी। सो फिगर बनाते समय ये ध्यान रखना है कि ये हमारी बिल्डिंग हो जाएगी, इसको नाम दे देते हैं ए से लेकर बी हमारी बिल्डिंग हो जाएगी। उसके बाद ये हमारा टावर हो जाएगा केबल टावर सी से लेकर डी पॉइंट तक। अब क्वेश्चन में हमें ये गिवन है कि बिल्डिंग की हाइट सेवन मीटर है, सो ए बी हमारी बिल्डिंग है और इसकी हाइट हो जाती है यहाँ पर सेवन मीटर। इसके बाद क्वेश्चन में ये कहा गया है कि बिल्डिंग के टॉप से एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है केबल टावर पर सिक्सटी डिग्री का। सो ये है बिल्डिंग का टॉप, यहां से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर देंगे इस तरह से। बिल्डिंग के टॉप से टावर के टॉप पर एंगल बनता है, एंगल ऑफ एलिवेशन कितने डिग्री का, सिक्सटी डिग्री का, यानी कि ये एंगल हो जाएगा हमारा सिक्सटी डिग्री। और इससे आगे कहा गया है कि बिल्डिंग के टॉप से एंगल ऑफ डिप्रेशन बनता है टावर के फुट पर फोर्टी फाइव डिग्री का। सो ये बिल्डिंग का टॉप है, इस पॉइंट से टावर के फुट यानी कि सी पॉइंट पर एंगल ऑफ डिप्रेशन बनेगा। सबसे पहले ए सी को ज्वाइन कर देते हैं। एंगल ऑफ डिप्रेशन कब बनता है, जो भी हॉरिजॉन्टल लाइन है उसके नीचे की तरफ है। सो ये एंगल हो जाएगा हमारा फोर्टी 5 डिग्री। अब आप यहाँ पर देख सकते हो बी सी हमारा बेस है, यानी कि ये हॉरिजॉन्टल है, और ए से लेकर ये वाला पॉइंट, इसको भी नाम दे देते हैं ई पॉइंट। ए से लेकर ई पॉइंट ये भी हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन है, यानी कि ए ई और बी सी दोनों पैरेलल होंगी। ये दोनों पैरेलल होंगी तो ए सी हमारी ट्रांसवर्सल लाइन होगी, और ट्रांसवर्सल लाइन के इस साइड वाला एंगल और इस साइड वाला एंगल, ये दोनों क्या होते हैं, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, जो एक दूसरे के इक्वल होते हैं। क्लास नाइन्थ में आपने ये पढ़ा होगा कॉन्सेप्ट। जो भी इंफॉर्मेशन दी गई थी उसके अकॉर्डिंग हमने फिगर अपना ड्रॉ कर लिया है। अब फिगर में जो भी चीजें हमने बनाई हैं, ए बी हमारी बिल्डिंग है और सी से लेकर डी हमारा टावर है, यहां पर लिख देंगे let A B is building and C D is tower. A B हमारी बिल्डिंग है और सी डी हमारा टावर है। हमें टावर की हाइट पता करनी है, तो सबसे पहले ट्राइएंगल लेंगे ए बी सी। यहां पर मैं लिखता हूं in triangle A B C, triangle A B C में हम परपेंडिकुलर अपॉन बेस करेंगे। सो परपेंडिकुलर यहां पर है ए बी, अपॉन में रखेंगे इसके बेस, यहां पर आप देख सकते हो बी सी है। सो डिनोमिनेटर में आ जाएगा B C. Perpendicular upon base किसके इक्वल होता है, टेन थीटा के इक्वल। और आप इस ट्राइएंगल में देख सकते हो एंगल कितना है, 45 डिग्री का। सो थीटा की जगह पर आ जाएगा 45। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। सबसे पहले यहां पर है ए बी और इसकी वैल्यू देख सकते हो 7 हमें गिवन है, सो यहां पर आ जाएगा 7। डिनोमिनेटर में बी सी की वैल्यू हमें नहीं पता है, सो बी सी हमारा एज it is रहेगा। इसके बाद इक्वल्स टू में टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू आपको पता ही होगी 1 होती है, तो टेन फोर्टी फाइव की जगह 1 आ जाएगा। अब यहां से बीसी की वैल्यू फाइंड करेंगे, 7 हमारा एज it is आएगा, इक्वल्स का साइन लगा देंगे। बीसी यहां पर 7 के साथ डिवाइड में है, इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा 1 में मल्टीप्लाई। बीसी और 1 को मल्टीप्लाई करेंगे तो बीसी ही आ जाएगा। ये हो जाएगी हमारी guys first equation. B C ये हमने फाइंड कर लिया है 7। इस फर्स्ट इक्वेशन के बाद फिगर को देखो, हमारा ये A B C E figure का जो पार्ट है ये हो जाएगा एक स्क्वायर। कैसे होगा, ए बी हमारा 7 है और बी सी हमने फाइंड किया है, यहां पर 7 लिख देते हैं। अब आप देख सकते हो कि ए ई और बी सी हमने शुरू में कहा था पैरेलल होंगी, क्योंकि बी सी और ए ई दोनों हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं, ये दोनों पैरेलल्स हैं, तो इसके अपोजिट वाली जो साइड्स हैं वो एक दूसरे के इक्वल होंगी। ए बी हमारा 7 है तो सी से ई भी हमारा 7 मीटर का ही होगा। बिल्कुल इसी तरह से ये हमारी ए बी वर्टिकल है और सी से ई भी वर्टिकल है, तो ये दोनों पैरेलल होंगी, यानी कि बी सी और ए ई ये हमारी इक्वल होंगी। ए ई की भी जो लंबाई है ये 7 हो जाएगी। ए बी सी ई ये हमारा एक स्क्वायर हो गया जिसकी सभी साइड से सेवन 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 मीटर की हो जाएंगी। अब हम ट्राइएंगल लेंगे ए ई डी वाला, सो उसके लिए यहां पर लिखता हूं In triangle A E D, A E D वाले ट्राइएंगल में भी हम परपेंडिकुलर अपॉन बेस करेंगे। परपेंडिकुलर यहाँ पर डी ई है और बेस यहाँ पर ए ई है, सो यहाँ पर आ जाएगा हमारा डी ई अपॉन में ए ई और परपेंडिकुलर अपॉन बेस किसके इक्वल होता है, टेन थीटा के इक्वल। सो इक्वल्स टू में यहाँ पर आ जाएगा हमारा टेन थीटा की जगह पर इस वाले ट्राइएंगल में एंगल कितना है 60 डिग्री का, सो यहाँ पर थीटा की जगह आ जाएगा 60 डिग्री। जो भी हमारी ये इक्वेशन है इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। सबसे पहले देख सकते हो डी ई है, डी ई की वैल्यू हमें नहीं पता है तो डी ई हमारा एज it is आ जाएगा। डिनोमिनेटर में आप देख सकते हो ए ई है, ए से लेकर ई तक कितना है सेवन, सो ए ई की जगह पर आ जाएगा सेवन इक्वल्स टू में टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है root three, so tan sixty की जगह पर रूट थ्री लिख देंगे। वैल्यूज पुट करने के बाद यहाँ से डी ई की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। डी ई यहाँ पर एज it is आ जाएगा और डी ई के साथ आप देख सकते हो सेवन कैसे है डिवाइड में, इस तरफ शिफ्ट करेंगे तो हो जाएगा मल्टीप्लाई में सेवन और रूट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन रूट थ्री। जो भी हमारी ये डी ई की वैल्यू आई है फिगर में इसे लिख देते हैं। डी ई की वैल्यू हमें मिली है सेवन रूट थ्री। हमें क्या फाइंड करना था, टावर की हाइट। सो आप देख सकते हो सी से लेकर ई तक सेवन मीटर है और ई से लेकर डी तक सेवन रूट थ्री मीटर है। टावर की हाइट पता लगाने के लिए क्या करना होगा, इस वाली हाइट सेवन और सेवन रूट थ्री को ऐड करना होगा। सो उसके लिए यहाँ पर लिखता हूं हाइट ऑफ टावर। टावर की हाइट पता करने के लिए सीई और ईडी इन दोनों को ऐड करना होगा। सो इसके इक्वल्स टू में आ जाएगा सीई प्लस में ईडी। अब जो भी इनकी वैल्यूज हैं उनको पुट कर देंगे। सीई की वैल्यू आप यहां पर देख सकते हो सेवन है, सो सीई की जगह पर आ जाएगा सेवन, इसके बाद प्लस का साइन लगा देंगे। यहां पर है ईडी की वैल्यू सेवन रूट थ्री, सो यहां पर आ जाएगा सेवन रूट थ्री। इन दोनों को ऐड करने पर हमें टावर की हाइट मिल जाएगी। लेकिन यहां पर ध्यान रखना है ऐड करते समय, ध्यान क्या रखना है कि जो भी हमारे सेवन और सेवन रूट थ्री हैं इनको ऐड करने पर फोर्टीन रूट थ्री नहीं बनेगा। इन दोनों को ऐड नहीं किया जा सकता है क्योंकि इसके साथ में रूट थ्री है। ऐड नहीं कर सकते तो क्या कर सकते हैं, इस वाली टर्म में और इस वाली टर्म में दोनों में सेवन आता है, यानी कि सेवन को कॉमन लिया जा सकता है। दोनों टर्म्स में से सेवन हमने कॉमन ले लिया तो बचेगा क्या, सेवन यहां पर है, सेवन को ही हमने कॉमन ले लिया तो यहां पर आ जाएगा वन, इसके बाद प्लस का साइन लगा देंगे। सेवन रूट थ्री में से हमने सेवन को कॉमन ले लिया तो यहां पर बचेगा रूट थ्री। यही हो जाएगी टावर की हाइट। इसके आगे यूनिट भी लिख देंगे मीटर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हाइट ऑफ टावर हमें फाइंड करनी थी, जो यहां पर हमने फाइंड कर ली है। यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व के लिए आंसर। इसी आंसर के साथ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व हो जाता है कंप्लीट। थर्टीन के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर।
क्वेश्चन नंबर 13, इसमें है as observed from the top of a 75 metre high lighthouse from the sea level the angle of depression of two ships are 30 degree and 45 degree. If one ship exactly behind the other on the same side of the lighthouse, find the distance between the two ships. Question number 13 में एक लाइट हाउस है जिसकी हाइट है 75 मीटर। लाइट हाउस के टॉप से दो शिप्स पर एंगल ऑफ डिप्रेशन बनता है 30 डिग्री और 45 डिग्री का, और ये दोनों शिप एक दूसरे के पीछे हैं और सेम साइड में है लाइट हाउस के। तो हमें पता लगाना है कि इन दोनों शिप के बीच में कितना डिस्टेंस है। तो सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी कंडीशन दी गई है इसके लिए फिगर बनाएंगे। फिगर क्वेश्चन में नहीं दिया गया है। सो ये हो गया हमारा एक लाइट हाउस जिसकी हाइट हो जाती है 75 मीटर। इसे नाम दे देते हैं ए से बी हमारा लाइट हाउस होगा। इसके बाद लाइट हाउस से सी लेवल पर दो शिप पर एंगल ऑफ डिप्रेशन बनता है। एंगल ऑफ डिप्रेशन बनाने के लिए जो भी हमारा लाइट हाउस का टॉप है यहां से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करनी होगी। टावर के टॉप से एंगल ऑफ डिप्रेशन बनते हैं 30 डिग्री और 45 डिग्री के। सो सबसे पहले ये वाला एंगल हो जाएगा हमारा गाइज 30 डिग्री का। इसके बाद जो पूरा एंगल है यहां से लेकर इस वाली लाइन पर ये हो जाएगा हमारा 45 डिग्री का। ये वाला 30 डिग्री एंगल हो गया जो टावर के टॉप से इस वाली शिप पर बनता है, और ये वाला 45 डिग्री हो गया जो टावर के टॉप से इस वाली शिप पर बनता है। जो भी शिप की पोजीशन है उसको नाम दे देते हैं। ये हो जाता है हमारा सी पॉइंट और ये हो जाता है हमारा डी पॉइंट। ये हमने हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की है जो कि पैरेलल होती है बेस यानी कि सी लेवल के बी डी के पैरेलल होगी ये वाली लाइन है। यानी यहां से हम क्या कंक्लूजन निकालेंगे, जो भी हमारा ये बेस है इसके पैरेलल हॉरिजॉन्टल लाइन हमने ये ड्रॉ की है, यानी कि जो भी हमारा ए से डी है ये ट्रांसवर्सल लाइन हो जाएगी, और ट्रांसवर्सल लाइन का ये वाला एंगल और ये वाला एंगल एक दूसरे के इक्वल होता है। अगर ये 30 है तो ये भी 30 होगा। बिल्कुल इसी तरह से ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं तो इसको ट्रांसवर्सल अगर मानेंगे तो ये एंगल 45 डिग्री है तो ये एंगल भी हमारा 45 डिग्री होगा। ये एंगल 30 डिग्री, ये 30 डिग्री, क्यों 30 डिग्री होगा? अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं ये। बिल्कुल इसी तरह से ये वाला 45 डिग्री, ये वाला 45 डिग्री भी अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स हैं। इन्हीं एंगल्स के साथ फिगर हमारा कंप्लीट हो गया। हमें पता क्या लगाना है, दोनों शिप के बीच में डिस्टेंस कितना है, यानी कि सी से डी का डिस्टेंस हमें पता लगाना है। यही तो है दोनों शिप के बीच का डिस्टेंस। सी डी की वैल्यू फाइंड करनी है। सो सी डी की वैल्यू फाइंड करने के लिए सबसे पहले यहां पर लिख देते हैं जो भी हमने फिगर में बनाया है। Let A B is the lighthouse and C and D are the ships. A B हमारा लाइट हाउस है जिसकी हाइट है 75 मीटर, क्वेश्चन में हमें ये दी गई है। इसके अलावा सी पॉइंट पर और डी पॉइंट पर हमारे दोनों शिप हैं। अब दोनों शिप के बीच का डिस्टेंस पता लगाने के लिए सबसे पहले हम ट्राइएंगल ए बी सी लेंगे, इसमें बी सी पता लगाएंगे। सो ए बी सी के लिए यहां पर मैं लिखता हूं in triangle A B C. Triangle A B C में हम करेंगे परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, यानी कि ए बी अपॉन में बी सी। यहाँ पर लिखते हैं ए बी अपॉन में B C, perpendicular upon base किसके इक्वल होता है, टेन थीटा के इक्वल। सो यहाँ पर आ जाएगा टेन और यहाँ पर जो थीटा है उसकी जगह ये वाला एंगल आ जाएगा 45 डिग्री। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। ए बी की वैल्यू हमें पता है, जो टावर की हाइट है 75 आ जाएगा, अपॉन में बी सी हमारा एज it is रहेगा, इक्वल्स टू में 1045 की वैल्यू सभी को पता होगी, 1 हो जाती है। अब इसको सोल्व कर लेंगे। यहाँ पर हमारा 75 एज it is आएगा, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। बी सी यहाँ पर डिवाइड में है, इस तरफ 1 में मल्टीप्लाई हो जाएगा। बी सी को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बी सी ही रहेगा। जो बी सी है यहां से यहां तक की वैल्यू हमें मिल जाती है 75। बीसी की वैल्यू 75 फाइंड करने के बाद हम ट्राइएंगल लेंगे दूसरा ए बी डी। सो यहां पर मैं लिख लेता हूं in triangle A B D. A B D वाले ट्राइएंगल में भी हम परपेंडिकुलर अपॉन बेस करेंगे। परपेंडिकुलर यहां पर ए बी है और बेस यहां पर बी से डी है, यानी कि यहां पर आ जाएगा हमारा ए बी अपॉन में बी डी इक्वल्स टू में ये हो जाएगा टेन थीटा के equal. Perpendicular upon base tan theta के इक्वल होता है। यहां पर टेन आ जाएगा और एंगल आप देख सकते हो इसमें है 30 डिग्री। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। जो भी हमारा ए बी है इसकी वैल्यू आप देख सकते हो फिर से यहां पर है 75, सो ए बी की जगह पर आ जाएगा 75। इसके बाद डिनोमिनेटर में यहां पर है बी डी। बी से लेकर डी पॉइंट तक हम इसको किस तरह से लिख सकते हैं, बी सी प्लस में सी डी, या फिर हम बी सी को 75 डायरेक्ट लिख सकते हैं। जो भी हमारा ये बी डी है इसको हम लिख सकते हैं 75 प्लस में सी डी। सो यहां पर लिख देता हूं 75 प्लस में सी डी। अगर इन दोनों को ऐड करते हैं 75 बी सी और सी डी, इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारी पूरी लाइन बन जाती है बी से डी तक, जो बेस है ए बी डी ट्राइएंगल का। बी डी की वैल्यू यहां पर हमने ये पुट कर दी है, इसके इक्वल में है टेन थर्टी डिग्री, जिसकी वैल्यू होती है वन अपॉन में रूट थ्री। वैल्यू पुट करने के बाद अब इसको सोल्व करेंगे। सोल्व करने के लिए क्रॉस में मल्टीप्लाई कर देंगे। इस तरह से क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे तो 75 को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा, जिससे ये हो जाएगा 75 रूट थ्री इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। 75 प्लस में सी डी इसको मल्टीप्लाई करना होगा 1 से। इस तरह से क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे सो 75 प्लस में सी डी को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 75 प्लस में सी डी ही रहेगा। यहां से सी डी की वैल्यू हमें मिल जाएगी, जो कि दोनों शिप के बीच का डिस्टेंस है, यही हमें फाइंड करना था। सो इसकी वैल्यू फाइंड करने के लिए इस साइड में 75 रूट थ्री हमारा एज it is आएगा, इस तरफ 75 प्लस का है, इस तरफ शिफ्ट कर देंगे तो हो जाएगा माइनस का 75 और इक्वल्स टू में हो जाएगा सी डी। अब फिर से यहाँ पर आपको ध्यान देना होगा कि 75 रूट थ्री में से 75 को माइनस नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसके साथ में रूट थ्री है। तो इनको सोल्व करने के लिए इन दोनों टर्म्स में आप देख सकते हो यहाँ पर 75 है, इस टर्म में भी 75 है, यानी कि 75 को हम कॉमन ले सकते हैं। 75 कॉमन लेने के बाद बचेगा क्या? 75 रूट थ्री में से 75 हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ पर बच जाएगा रूट थ्री। इसके बाद माइनस का साइन एज it is ये वाला आ जाएगा और यहाँ पर है 75 और 75 को ही हमने कॉमन ले लिया है तो बचेगा 1, इक्वल्स टू में लगा देंगे सी डी। जो भी सी पॉइंट पर और डी पॉइंट पर हमारे शिप है इनके बीच का डिस्टेंस हमने यहाँ पर फाइंड कर लिया है, यही हमें फाइंड करना था। सो फाइनल आंसर यहाँ पर लिख देंगे। द डिस्टेंस बिटवीन शिप्स, जो भी हमारे दो शिप हैं इनके बीच का डिस्टेंस है सी डी, जिसकी वैल्यू यहाँ पर हमने फाइंड कर ली है। सो यहाँ पर लिख देंगे 75 ब्रैकेट में रूट थ्री माइनस वन, यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 13 के लिए हमारा आंसर। और इसी आंसर के साथ क्वेश्चन नंबर 13 हो गया है कंप्लीट। 14 के लिए मूव करते हैं अगले पेज पर। क्वेश्चन नंबर 14, इसमें है a 1.2 metre tall girl spot a balloon moving with the wind in a horizontal line at a height of 88.2 metre from the ground. The angle of elevation of the balloon from the eyes of the girl at an instant is 60 degree. After some time the angle of elevation reduces to 30 degree. Find the distance travelled by the balloon during interval. सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 14 में हमें फिगर दिया गया है, फिगर से ही समझ लेते हैं क्वेश्चन में कहा क्या गया है। तो सबसे पहले ये एक लड़की है जिसकी हाइट दी गई है 1.2 मीटर। मान लेते हैं ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक ये लड़की है जिसकी हाइट है 1.2 मीटर। ये लड़की एक मूविंग बैलून को देखती है और बैलून की हाइट होती है 88.2 मीटर। सो ये ग्राउंड है गाइस जिस पे ये लड़की खड़ी है, इससे ऊपर 88.2 मीटर की हाइट पर ये बैलून है यहाँ पर, यानी कि ये हाइट हो जाएगी 88.2। इसके बाद कहा गया है कि लड़की की आंखों से एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है बैलून पर 60 डिग्री का। ये लड़की है, इसकी आंखें कब होंगी? ग्राउंड से 1.2 मीटर पर इसकी आंखें होंगी, वहां से एंगल ऑफ एलिवेशन बनता है बैलून पर। ये एंगल ऑफ एलिवेशन बना कितने डिग्री का बनता है? 60 डिग्री का। इसके बाद बैलून आगे की डायरेक्शन में मूव कर जाता है हॉरिजॉन्टल लाइन में विंड की हेल्प से। तो कुछ देर बाद इसी बैलून का एंगल ऑफ एलिवेशन हो जाता है 30 डिग्री। पहले बैलून की पोजीशन ये थी, मूव करने के बाद बैलून की पोजीशन हो जाती है ये। अब एंगल होता है 30 डिग्री का, यहां पर हमें दिया गया है। सो ये एंगल हो जाएगा यहां पर 30 डिग्री। हमें ये पता लगाना है कि जो भी हमारा बैलून है उसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, यानी कि उसकी इनिशियल और फाइनल पोजीशन के बीच में कितना डिस्टेंस है। लड़की की हाइट ए बी के अलावा जो भी हमारे वर्टिसेस हैं उनको भी नाम दे देते हैं। ये पॉइंट हो जाएगा हमारा सी, ये वाला हो जाएगा डी, उसके बाद ये वाला पॉइंट हो जाएगा हमारा ई, ये वाला हो जाएगा हमारा एफ और ये वाला हो जाएगा हमारा जी। सभी वर्टिसेस की नेमिंग हमने कर दी है। अब सबसे पहला पॉइंट होगा हमारा, जो भी बैलून की हाइट है 88.2 मीटर, ये ग्राउंड से है, तो हमें पहले ये पता लगाना होगा कि लड़की की आंखों से बैलून की हाइट कितनी है, यानी कि जो भी ग्राउंड से हाइट दी गई है इसमें से लड़की की हाइट को माइनस कर देंगे। सो यहां पर मैं लिखता हूं height of balloon from girl eyes, लड़की की आंखों से बैलून की हाइट कितनी होगी ये पता करने के लिए जो टोटल हाइट है 88.2 इसमें से माइनस कर देंगे लड़की की हाइट को। सो 88.2 में से 1.2 को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा 87। जो भी लड़की की आंखों से ये हॉरिजॉन्टल लाइन हमने ड्रॉ की है, इस लाइन से बैलून की हाइट कितनी है 87 मीटर। ये फाइंड करने के बाद हम ट्राइएंगल लेंगे सबसे पहले ए सी डी। तो यहां पर सॉल्यूशन में लिख लेता हूं in triangle A C D. A C D triangle में हम लेंगे यहां पर परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और परपेंडिकुलर अपॉन बेस के लिए हमें क्या लिखना होगा टेन थीटा, और थीटा की जगह पर ये वाला एंगल कितना है 60 डिग्री आ जाएगा। इक्वल्स का साइन लगा लेंगे, परपेंडिकुलर यहाँ पर सी डी है और बेस यहाँ पर ए सी है, सो यहाँ पर आ जाएगा सी डी अपॉन में ए सी। इसके बाद इनमें वैल्यूज पुट कर देंगे। टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री इक्वल्स टू में सी डी की वैल्यू क्या होगी, इस हॉरिजॉन्टल लाइन से बैलून कितनी हाइट पर है, यहाँ पर हमने फाइंड किया 87, सो सी डी की जगह पर आ जाएगा 87 और डिनोमिनेटर में ए सी एज it is, क्योंकि ए सी की वैल्यू हमें नहीं पता है। अब जो भी हमारी ये इक्वेशन बनी है यहाँ से ए सी की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। जो भी रूट थ्री और ए सी है इनको क्रॉस में शिफ्ट कर देंगे। ए सी को रूट थ्री की जगह पर लिख देंगे और रूट थ्री को ए सी की जगह पर लिख देंगे। ए सी यहाँ पर डिनोमिनेटर में है, यहाँ पर आ जाएगा ऊपर इक्वल्स टू में 87 as it is, root three यहाँ पर ऊपर है, इसको इधर शिफ्ट करेंगे तो ये आ जाएगा डिनोमिनेटर में। आपको पता ही होगा अगर हमें ए सी की वैल्यू फाइंड करनी है तो रूट थ्री को डिनोमिनेटर में नहीं रखा जा सकता है, इसको हमें रैशनलाइज करना होगा। रैशनलाइज करने के लिए रूट थ्री को ऊपर और नीचे हमें मल्टीप्लाई करना होगा। यहाँ पर हमने इस फ्रैक्शन को रैशनलाइज कर दिया। अब इसे सोल्व कर लेंगे तो एसी हमारा एज it is 87 को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो 87 रूट थ्री हो जाएगा। इसके बाद डिनोमिनेटर में रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री हो जाएगा। थ्री से 87 को कैंसिल किया जा सकता है। कैंसिल करने पर जो भी हमारी वैल्यू आएगी उसको यहां पर लिखेंगे। थ्री के टेबल में एट कितने पर आता है, सबसे पहले तो यहां पर एसी लिख लेते हैं, इक्वल्स का साइन लगा लेते हैं। थ्री के टेबल में एट नहीं आता है, सिक्स आता है, कितने पर, 2 टाइम्स पर। इसके बाद यहाँ पर कितना बचेगा, 8 में से 6 को माइनस करेंगे तो बचेगा 2, उसके पीछे लगा लेंगे 7, बन जाएगा 27। 3 के टेबल में 27 आता है 9 टाइम्स पर, और हमारा ये रूट थ्री है ये एज it is यहाँ पर आ जाएगा। अगर हम 87 अपॉन में 3 कैंसिल करेंगे तो हमें 29 मिलेगा, और जो हमारा ये रूट थ्री है इसको एज it is लिख देंगे। सो जो भी हमारा ए सी है इसकी वैल्यू हमें मिल जाती है 29 रूट थ्री। इस वैल्यू के बाद अब हम दूसरा ट्राइएंगल लेंगे ए ई एफ, ये वाला ट्राइएंगल लेंगे। सो यहाँ पर मैं लिख लेता हूं in triangle A E F. A E F वाले ट्राइएंगल में भी हम सेम कंडीशन अप्लाई करेंगे। यहां आ जाएगा हमारा 10, इसमें एंगल देख सकते हो, इस वाले ट्राइएंगल में ये कितना एंगल है 30 डिग्री का, तो टेन थर्टी डिग्री किसके इक्वल होगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। परपेंडिकुलर यहां पर हो जाएगा एफ ई या फिर ई एफ लिख सकते हैं, और बेस हो जाएगा यहां पर ए ई। तो यहां पर आ जाएगा हमारा ई एफ अपॉन में ए ई। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे, टेन थर्टी की वैल्यू होती है गाइज 1 अपॉन में रूट थ्री इक्वल्स टू में ई एफ की वैल्यू आप बताओ, यहां से ई से लेकर एफ तक कितना होगा, टोटल 88.2 है, इसमें से लड़की की हाइट यानी कि ई जी को हटा देंगे तो 87 हमें मिल जाएगा ई से लेकर एफ तक। सो ई से एफ की जो हमारी वैल्यू है ये हो जाएगी हमारी 87 और अपॉन में ए ई हमारा एज it is रहेगा। अब इसे आगे सोल्व करने के लिए इनको क्रॉस में मल्टीप्लाई करना होगा। ए ई को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये ए ई ही रहेगा, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। 87 को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 87 रूट थ्री। हमने यहाँ पर दो वैल्यूज फाइंड कर ली हैं, ए ई की वैल्यू फाइंड कर ली है और ए सी की वैल्यू फाइंड कर ली है। तो अब हम ये पता लगा सकते हैं कि बैलून ने यहाँ डी से लेकर एफ तक कितना डिस्टेंस कवर किया है। उसके लिए यहाँ पर मैं लिखता हूं डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय बैलून। आप देख सकते हो डी से लेकर एफ तक का डिस्टेंस बैलून ने ट्रेवल किया है, और जो भी हमारा ये डी से एफ है ये इक्वल होगा सी से ई वाले के इक्वल। और इस सी ई को फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, ए ई में से ए सी को हटा देंगे। तो यहां पर मैं लिखूंगा ए ई माइनस में ए सी। अगर ए ई यानी कि इस पूरी लाइन में से ए सी को हटा देंगे तो सी से लेकर ई तक का डिस्टेंस हमें मिल जाएगा, जो कि डी से एफ का भी ही डिस्टेंस होगा। तो ए ई की वैल्यू यहां पर आप देख सकते हो फाइंड की है हमने 87 रूट थ्री, माइनस का साइन लगा लेंगे। ए सी की वैल्यू यहां पर हमने फाइंड की है 29 रूट थ्री। जो भी हमारी ये टर्म्स हैं दोनों के साथ रूट थ्री दिया गया है, यानी कि इनको माइनस किया जा सकता है। 87 रूट थ्री में से 29 रूट थ्री को माइनस करेंगे तो हमें मिल जाएगा गाइस 58 रूट थ्री मीटर। यही डिस्टेंस उसने कवर किया है बैलून ने डी से एफ पॉइंट तक, यही हमें फाइंड करना था। तो यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 14 के लिए हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर 15 के लिए मूव करते हैं अगले पेज पर।
क्वेश्चन नंबर 15, इसमें है a straight highway leads to the foot of tower, a man standing at top of the tower observes a car at an angle of depression of 30 degree which is approaching to the foot of tower with uniform speed. 6 second later the angle of depression of car is found to be 60 degree. Find the time taken by the car to reach the foot of tower from this point. Question number 15 में फिगर नहीं दिया गया है, सो सबसे पहले जो भी प्रॉब्लम दी गई है सॉल्यूशन में उसके लिए फिगर बनाएंगे। हमें क्या कहा गया है कि एक टावर है, तो मान लेते हैं ए बी हमारा ये एक टावर है। इस टावर के ऊपर एक आदमी है जो इस कार को ऑब्जर्व करता है। यहाँ पर एंगल ऑफ डिप्रेशन बनता है 30 डिग्री का। सो एंगल ऑफ डिप्रेशन बनाने के लिए टावर के टॉप से हॉरिजॉन्टल लाइन हमें ड्रॉ करनी होगी। सो ये हो जाएगी हमारी एक हॉरिजॉन्टल डॉटेड लाइन। ये कार को ऑब्जर्व करता है तो एंगल ऑफ डिप्रेशन होता है 30 डिग्री का, यानी कि ये एंगल 30 डिग्री का बना। ये एंगल 30 डिग्री का है तो ये एंगल भी हमारा 30 डिग्री का होगा, क्योंकि ऊपर वाली ये लाइन और ये लाइन पैरेलल्स हैं और ये वाली लाइन हो जाएगी ट्रांसवर्सल। अल्टरनेट इंटीरियर एंगल से एक दूसरे के इक्वल होंगे। क्लास नाइन्थ का इजी सा कॉन्सेप्ट। अब जो भी हमारी ये कार है ये यूनिफॉर्म स्पीड से मूव कर रही है, 6 सेकंड के बाद मान लो ये अभी डी पॉइंट पर है, 6 सेकंड के बाद इसकी यूनिफॉर्म स्पीड से ये पहुंच जाती है इस वाले यानी कि सी पॉइंट पर, और अब इसका एंगल ऑफ डिप्रेशन हो जाता है 60 डिग्री, जो भी आदमी इसको देख रहा है यहां से, यानी कि ये वाला एंगल हो गया अब यहां पर 60 डिग्री। अब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स का सेम कॉन्सेप्ट जो यहां पर हमने 30 डिग्री एंगल के लिए अप्लाई किया था वो यहां पर 60 के लिए अप्लाई करेंगे। ये हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन जो कि बी डी के पैरेलल होगी, इसके इधर वाला एंगल ट्रांसवर्सल लाइन के और इधर वाला एंगल एक दूसरे के इक्वल होगा, तो ये भी हमारा 60 डिग्री का हो जाएगा। जो भी ये कार है ये डी पॉइंट से सी पॉइंट तक पहुंचने में टोटल कितना टाइम लेती है, 6 सेकंड का। सो इसकी यूनिट यहां पर लिख देंगे 6। अब हमें ये पता लगाना है कि जो भी हमारा टावर है ये कार टावर के फुट यानी कि बी पॉइंट तक पहुंचने में कितना टाइम लेगी, यानी कि बी सी की वैल्यू हमें पता लगानी है। सो जो भी हमारा बी सी है इसको मान लेंगे एक्स और जो भी हमारा ये टावर है इसकी हाइट को मान लेंगे एच। सबसे पहले जो भी हमने फिगर बनाया है उसको यहां पर एक्सप्लेन कर देते हैं, एक लाइन में लिख देते हैं। Let DB is the highway and AB is the tower. मान लेंगे कि डीबी हमारा ये हाईवे है और एबी हमारा टावर है, ये पहले से ही हम फिगर बना चुके हैं। अब इसमें सबसे पहले हम ट्राइंगल लेंगे ए बी सी। सो यहां पर मैं लिखता हूं in triangle A B C, A B C वाले ट्राइंगल में परपेंडिकुलर अपॉन बेस करेंगे जो इक्वल होता है किसके, टेन थीटा के। थीटा यहां पर कितना होगा, 60 डिग्री एंगल है तो यहां पर आ जाएगा 60 डिग्री। टेन 60 डिग्री किसके इक्वल होगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। परपेंडिकुलर यहां पर एच है और बेस है इसका एक्स, यानी कि यहां पर आ जाएगा एच अपॉन में एक्स। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। सबसे पहले टेन सिक्सटी इसकी वैल्यू होती है गाइज रूट थ्री। इसके अलावा एच के साथ यहाँ पर एक्स कैसे है डिवाइड में, अगर एक्स को हमें इस तरफ शिफ्ट करना है तो ये आ जाएगा यहाँ पर मल्टीप्लाई में और इक्वल्स टू में एच हमारा एज it is आ जाएगा। ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन हो जाएगी। इस फर्स्ट इक्वेशन के बाद अब हम दूसरा ट्राइएंगल लेंगे ए बी डी। सो यहाँ पर मैं लिख लेता हूं in triangle A D B. A D B वाले ट्राइएंगल में हम फिर से टेन थीटा इक्वल्स टू में रखेंगे परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। सो यहां पर मैं लिख लेता हूं टेन थीटा की जगह पर ये वाला एंगल आएगा जो है यहां पर 30 डिग्री का, इक्वल्स टू में क्या होगा परपेंडिकुलर आप देख सकते हो एच है और बेस देख सकते हो हमारा बी से डी है। सो यहां पर आ जाएगा एच अपॉन में बी डी। अब इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। सबसे पहले टेन थर्टी डिग्री इसकी वैल्यू हो जाएगी वन अपॉन में रूट थ्री इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। यहां पर है एच, एच की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में हमने फाइंड की थी रूट थ्री एक्स। सो इस एच की जगह पर ये वाली वैल्यू रख दी जाएगी जो है रूट थ्री एक्स और डिनोमिनेटर में क्या आएगा, यहां पर है बी डी। बी डी इसको हम किस तरह से लिख सकते हैं, सिक्स प्लस में एक्स। अगर सिक्स और एक्स को ऐड कर दे तो पूरी लाइन बी डी बन जाती है। तो यहां पर लिखेंगे सिक्स प्लस में एक्स। अब इसको आगे सोल्व करने के लिए क्रॉस में मल्टीप्लाई कर देंगे। सिक्स प्लस में एक्स को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सिक्स प्लस में एक्स ही रहेगा, इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। रूट थ्री को रूट थ्री एक्स में मल्टीप्लाई करेंगे, रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री। इसके बाद जो हमारा ये एक्स है ये एज it is यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ से x की वैल्यू फाइंड की जा सकती है। सिक्स हमारा एज it is आएगा, इक्वल्स का साइन लगा देंगे। यहाँ पर जो थ्री एक्स है ये एज it is आ जाएगा। आप देख सकते हो x से यहाँ पर सिक्स के साथ प्लस में है, दूसरी साइड शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा x माइनस में। Six as it is, three x में से x को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा टू एक्स। अब x की वैल्यू फाइंड करने के लिए इस टू को इस तरफ भेजना होगा। यहाँ पर six as it is two x के साथ मल्टीप्लाई में है, इस साइड भेजेंगे तो हो जाएगा डिवाइड में और इक्वल्स टू में x हमारा बच जाएगा। टू से सिक्स को कैंसिल करेंगे कितने पर, थ्री टाइम्स पर। जो भी हमारा x है इसकी वैल्यू आ जाती है थ्री। यहां पर मैंने गलती से x लिख दिया है, x की वैल्यू आ गई थ्री। यही हमें फाइंड करना था कि जो भी इस पॉइंट पर ये कार है ये टावर के फुट यानी कि बी पॉइंट तक पहुंचने में कितना टाइम लगाएगी। एक्स टाइम हमने लेट किया था जिसकी वैल्यू हमने फाइंड कर ली है थ्री। डी से सी तक पहुंचने में उसे सिक्स सेकंड्स लगते हैं और सी से बी यानी कि फुट ऑफ टावर तक पहुंचने में उसे लगेंगे अब थ्री सेकंड्स। फाइनल आंसर यहां पर लिख देंगे। The car will take three seconds to reach the foot of tower. C point से फुट ऑफ टावर पहुंचने के लिए उसे टोटल लगेंगे तीन सेकंड। यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के लिए आंसर। और इसी आंसर के साथ क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हो जाता है कंप्लीट। एक्सरसाइज का लास्ट यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के लिए मूव करते हैं नेक्स्ट पेज पर।
एक्सरसाइज 9.1 का सबसे लास्ट क्वेश्चन हमारे सामने है। इसमें दिया है the angle of elevation of the top of a tower from two points at a distance of 4 metre and 9 metre from the base of the tower and in the same straight line with it are complementary, find the height of the tower. ये क्वेश्चन 2009 या फिर 2010 के फाइनल बोर्ड एग्जाम्स में आया था, 6 नंबर का। मुझे कैसे पता है? क्योंकि वो एग्जाम मैंने दिया था। तो 6 नंबर के अकॉर्डिंग तो बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन में हमें क्या कहा गया है कि एक टावर है, टावर पर दो पॉइंट से एंगल ऑफ एलिवेशन बनते हैं। एक पॉइंट 4 मीटर की दूरी पर है, दूसरा पॉइंट 9 मीटर की दूरी पर है टावर के बेस से। और जो भी ये दोनों पॉइंट्स हैं ये स्ट्रेट लाइन में है। इसके अलावा जो भी एंगल ऑफ एलिवेशन बनते हैं इन दोनों पॉइंट्स से वो कॉम्प्लीमेंट्री हैं, यानी कि दोनों एंगल्स को ऐड करने पर 90 डिग्री होते हैं। तो हमें पता लगाना है कि टावर की हाइट कितनी होगी। सो सॉल्यूशन में सबसे पहले प्रॉब्लम के लिए बनाएंगे फिगर। मान लेंगे ए से बी पॉइंट तक हमारा ये टावर है जिसकी हाइट को मान लेते हैं एच होगी। अब इस टावर पर दो पॉइंट्स से एंगल ऑफ एलिवेशन बनते हैं। एक पॉइंट यहां पर मान लेते हैं सी है और एक पॉइंट डी है। जो सी वाला पॉइंट है ये कितनी दूरी पर है? 4 मीटर दूरी पर है टावर के बेस से। और जो हमारा डी पॉइंट है ये टावर के बेस से कितनी दूरी पर है? 9 मीटर की दूरी पर है। इसके अलावा हमें यह भी बोला गया है कि जो भी एंगल्स बनते हैं वो एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री हैं। एंगल्स एग्जैक्ट नहीं दिए हैं तो अपनी तरफ से लेट कर लेंगे कि ये वाला एंगल हो जाएगा हमारा थीटा, तो ये वाला एंगल कितना होगा। दोनों कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स हैं, यानी कि इस वाले एंगल को और इस वाले एंगल को ऐड करेंगे तो 90 डिग्री के इक्वल होगा। सो इस कंडीशन में अगर ये हमारा थीटा है तो ये हो जाएगा हमारा 90 डिग्री माइनस में थीटा। 90 डिग्री माइनस में थीटा कैसे होगा? इजी है। देखो ये थीटा है तो इसको एक्स मान लो, ठीक है। ये हो गया हमारा ये वाला एंगल एक्स और ये वाला हो गया हमारा थीटा। दोनों को ऐड कर दो, दोनों कॉम्प्लीमेंट्री हैं तो दोनों का सम करने पर हमें 90 डिग्री मिलेगा। अब यहां से x की वैल्यू यानी कि इस वाले एंगल की वैल्यू फाइंड कर लो। x इक्वल्स टू में 90 डिग्री हमारा एज it is रहेगा, थीटा को दूसरी तरफ भेजेंगे तो ये हो जाएगा माइनस में थीटा। तो देख सकते हो जो भी हमारा ये एंगल था 90 माइनस में थीटा किस तरह से हो गया यहां पर। ये दोनों एंगल्स कॉम्प्लीमेंट्री हैं तो इनमें से एक थीटा हो जाएगा, एक 90 माइनस में थीटा हो जाएगा। अगर हम इसको थीटा रखेंगे तो ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा, अगर ये वाला थीटा हमने रखा है तो ये 90 माइनस में थीटा हो जाएगा। इनकी पोजीशन को चेंज भी कर सकते हैं, कोई इश्यू नहीं आएगा आंसर फाइंड करने में। बिल्कुल बेसिक सा पॉइंट मैंने आपको बता दिया है। अब जो भी फिगर बनाया गया है उसके बारे में लिख देते हैं। Let AB is the tower, C and D are points 4 meter and 9 meter away from tower, so one angle is theta and other is 90 minus में थीटा।
ए बी हमारा टावर है, सी पॉइंट 4 मीटर दूरी पर है और डी पॉइंट टावर से 9 मीटर की दूरी पर है। तो एक एंगल हमारा एंगल ऑफ एलिवेशन थीटा हो जाएगा, दूसरा 90 डिग्री माइनस में थीटा हो जाएगा। अब सबसे पहले मैं ट्राइएंगल लूंगा ए बी सी, सो यहां पर लिख लेता हूं in triangle A B C. A B C triangle में हम करेंगे परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, परपेंडिकुलर ए बी और बेस बी सी। सो यहां पर मैं लिखूंगा ए बी अपॉन में B C, perpendicular upon base किसके इक्वल होता है, टेन थीटा के इक्वल में। सो यहां पर आ जाएगा टेन और थीटा की जगह पर ये वाला एंगल थीटा ही है तो थीटा एज it is आ जाएगा। जो भी हमारी ये इक्वेशन बनी है इसमें वैल्यूज पुट करेंगे। ए बी की वैल्यू आप देख सकते हो यहाँ पर है एच, सो ए बी की जगह पर एच आ जाएगा। डिनोमिनेटर में यहाँ पर है बी सी, इसकी वैल्यू आप देख सकते हो 4 दी गई है, तो यहाँ पर आ जाएगा 4 और इक्वल्स टू में हमारा tan theta as it is. ये हो जाएगी हमारी फर्स्ट इक्वेशन। इसके बाद हम ट्राइएंगल लेंगे ए बी डी, सो यहाँ पर लिखते हैं in triangle A B D, इस वाले ट्राइएंगल में भी हम परपेंडिकुलर अपॉन बेस करेंगे, परपेंडिकुलर ए बी और बेस हमारा आ जाएगा बी डी। तो यहां पर लिखते हैं ए बी अपॉन में बी डी इक्वल्स टू में हो जाएगा हमारा टेन थीटा, और थीटा यहां पर अब की बार है 90 माइनस में theta. A B D triangle लिया है तो थीटा की जगह पर ये वाली वैल्यू आ जाएगी। तो यहां पर आ जाएगा हमारा 10, ब्रैकेट लगा के लिख देंगे 90 डिग्री माइनस में थीटा। अब इसमें वैल्यूज पुट कर देंगे और इसको सोल्व करेंगे। सबसे पहले देख सकते हो ए बी दिया गया है, ए बी की वैल्यू आप देख सकते हो फिगर में दी गई है यहाँ पर एच, सो ए बी की जगह पर एच लिख देंगे। डिनोमिनेटर में हमें दिया गया है बी से डी, सो बी से डी का डिस्टेंस देख सकते हो 9 है, यानी कि बी डी की जगह पर 9 आ जाएगा इक्वल्स टू में। चैप्टर नंबर 8 Trigonometry में आपने ये कंडीशन देखी होगी, टेन नाइंटी डिग्री माइनस में थीटा। ये फॉर्मूला अगर आपको आता होगा तो इजीली इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो। टेन नाइंटी डिग्री माइनस में थीटा किसके इक्वल होता है, कोट थीटा के इक्वल है, यानी कि टेन नाइंटी माइनस में थीटा की जगह पर मैं लिख सकता हूं कोट थीटा, लिख देता हूं यहां पर। ये हो जाएगी हमारी सेकंड इक्वेशन गाइज। अब जो भी हमारी फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन है इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। सो यहां पर मैं लिखता हूं मल्टीप्लाई फर्स्ट एंड सेकंड, दोनों इक्वेशंस को मल्टीप्लाई करेंगे और कैसे करेंगे ये समझ लो। फर्स्ट इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड वाली वैल्यू और सेकंड इक्वेशन की लेफ्ट हैंड साइड वाली वैल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे। सबसे पहले एच अपॉन फोर मल्टीप्लाई में एच अपॉन नाइन लिखेंगे। सो एच अपॉन में फोर मल्टीप्लाई में एच अपॉन में नाइन इक्वल्स का साइन लगा देंगे। अब जो भी फर्स्ट इक्वेशन में राइट हैंड साइड वाली वैल्यू है और सेकंड इक्वेशन में राइट हैंड साइड वाली वैल्यू है इनको मल्टीप्लाई करेंगे। यहां पर टेन थीटा मल्टीप्लाई में आ जाएगा cot theta, so tan theta multiply में कोट थीटा। कैलकुलेशन बिल्कुल इजी है, h को h से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा h का स्क्वायर अपॉन में 4 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, 4 9 हो जाएगा 36 इक्वल्स टू में टेन थीटा को कोट थीटा से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा 1। सो यहां पर लिख देंगे 1। अगर इस 1 को लेकर कंफ्यूज हो कैसे आया तो आपको पता होगा कि टेन थीटा इक्वल्स टू में 1 अपॉन में कोट थीटा होता है। अगर कोट थीटा को इधर 10 में मल्टीप्लाई कर दूं तो इक्वल में 1 बचेगा, यानी कि 10 मल्टीप्लाई में कोट 1 के इक्वल होता है। अब यहां से हमें टावर की हाइट पता लगानी है, यानी कि h की वैल्यू फाइंड करनी है, तो 36 को इधर भेजना होगा। इस साइड में हमारा h का स्क्वायर एज it is रहेगा, इक्वल्स टू में 36 डिवाइड में है, इधर 1 में जाके हो जाएगा मल्टीप्लाई। 36 को 1 से मल्टीप्लाई करने पर 36 ही हमें मिलेगा। अब h की वैल्यू फाइंड करने के लिए इस स्क्वायर को हटाना होगा और स्क्वायर को हटाने का सबसे आसान तरीका होता है रूट लगा दो। अगर यहां पर रूट लगाया है तो इस पे भी हमें रूट लगाना पड़ेगा। अब इस स्क्वायर से ये रूट कैंसिल हो जाएगा, हमें मिल जाएगा h इक्वल्स का साइन लगा लेंगे। 36 को किस तरह से लिखा जा सकता है, रूट के अंदर 6 मल्टीप्लाई में 6, 6 6 जा 36 होता है। रूट के अंदर पेयर बन गया, यानी कि h की वैल्यू हमें मिल जाएगी 6। जो भी रूट से वैल्यू बाहर आती है वो प्लस में भी होती है, माइनस में भी होती है। तो जो भी हमारी ये टावर की हाइट है ये प्लस में हो सकती है, माइनस में तो कोई हाइट होती नहीं है, यानी कि h की वैल्यू फाइनल यहां पर लिख देंगे 6 मीटर। क्वेश्चन नंबर 16 में जो भी हमारा ये टावर है ए बी, इसकी हाइट हो जाएगी 6 मीटर। फाइनल आंसर इसको रब करके यहां पर लिख देता हूं, height of tower equals to में 6 मीटर। यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर। और इसी आंसर के साथ क्वेश्चन नंबर 16 हो जाता है कंप्लीट।
इसी क्वेश्चन नंबर 16 के साथ एक्सरसाइज 9.1 हो जाती है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा सभी क्वेश्चन आपको समझ आए होंगे। अगर समझ आए हैं तो वीडियो को लाइक कर दो, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर कर दो और जितने भी नए स्टूडेंट आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लो। क्लास टेंथ के एजुकेशनल वीडियोस इसी तरह से चैनल पर आती रहेंगी। इसके अलावा चैप्टर नंबर 9 एप्लीकेशंस ऑफ Trigonometry के जो भी ये अदर पार्ट्स हैं सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं, सभी पार्ट्स को देख लेना और अच्छी तरह से समझ लेना गाइज।